Hello friend, this is Alpana Singh and welcome to learn with Alpana. तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, आज हम आप सभी लोगों के लिए home science M A fourth semester का जो पार्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट यानी कि बाल विकास, इसके पेपर थ्री को लेकर के आए हैं, जिसका नाम है साइंटिफिक राइटिंग, जिसे हिंदी में बोला जाता है वैज्ञानिक लेख। तो आज हम लोग देखिए अपने जो यानी कि home science M A fourth semester का जो हमारा पार्ट था ह्यूमन डेवलपमेंट, ठीक है, इसके दो पेपर आप लोगों के फाइनली कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि एग्जाम जो है वो आप लोगों का हो चुका है, ठीक है। अब हमारे पेपर जो बचे हैं वो पेपर थ्री और पेपर फोर्थ बचे हुए हैं, ठीक है। तो देखिए आज से हम लोग अपने कंटिन्यू यानी कि आज और कल दो दिन बेसिकली यानी कि बहुत ही ज़्यादा अपनी तैयारी करेंगे, ठीक है, पेपर थ्री को लेकर के, यानी कि जो हमारा पेपर थ्री है इसको कंप्लीट हम लोग तैयारी कर लेंगे आज और कल में, और परसों दिन इसका एग्जाम है यानी कि सत्ताईस तारीख को। तो हम लोगों ने इस बार क्या करना है कि सारे आप लोगों के जो श्योर सीरीज वाले क्वेश्चन है एंड जो आपके पीडीएफ के क्वेश्चन है सारे हम लोग मिक्सअप क्वेश्चन, देखिए होता क्या है, ठीक है, कुछ टीचर्स होते हैं जो लोग यानी कि रिसर्च करके क्वेश्चंस बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे कि आप लोगों का फर्स्ट पेपर हुआ था, ठीक है, वो देखिए कुछ टीचर ऐसे होते हैं जो खुद से क्वेश्चन बना करके बच्चों को देते हैं, ठीक है, यानी कि एग्जाम के लिए। लेकिन कुछ क्या होते हैं टीचर्स जो होते हैं और जो पब्लिकेशन होते हैं, ठीक है, ये दोनों ही यानी कि मिले हुए होते हैं। देखिए श्योर सीरीज का यानी कि विकास कैसे होता है, तो जैसे कि कुछ टीचर होंगे, ठीक है, श्योर सीरीज से ही क्वेश्चन उठा लेंगे और बच्चों को क्या लगेगा कि हमारे श्योर सीरीज से क्वेश्चन उठाया गया है, ठीक है, तो उस श्योर सीरीज का जो प्रचार करना होता है वो ऐसे ही होता है। और इसीलिए देखिए जो आप लोगों का सेकंड पेपर था, ठीक है, सेकंड पेपर में जो आप लोगों का पेपर था वो देखिए पूरा का पूरा आप टोटली आप लोगों के फर्स्ट पेपर की सीरीज से आए हुए थे क्वेश्चन, ठीक है। बस वही मान लीजिए पंद्रह बीस क्वेश्चन रहे होंगे जो आप लोगों का जो बुक से क्वेश्चन था, ठीक है, मेरे द्वारा दिया गया था क्वेश्चन, वो क्वेश्चन आए थे, उसमें भी ऑप्शन जो है वो थोड़ा सा चेंज दे दिया था, ठीक है, पंद्रह बीस क्वेश्चन बट फिर भी आप लोगों के आए हुए थे। तो अब एक तरह से होगा क्या कि बच्चों को क्या है कि भरोसा हो जाता है कि श्योर सीरीज से क्वेश्चंस पूछ रहा है, ठीक है, बुक से नहीं, तो बच्चे क्या करेंगे श्योर सीरीज लेंगे। अगली बार क्या होगा कि श्योर सीरीज से क्वेश्चन ना पूछ करके बुक से दे देगा, ठीक है, जिससे बच्चों का नंबर क्या हो जाएगा वो कम हो जाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है, दोनों पे हंड्रेड परसेंट फुल तैयारी करनी है, ठीक है, यानी कि श्योर सीरीज की भी और आप लोगों की जो बुक से यानी कि बुक्स वाले जो क्वेश्चन है उस पर भी आप लोगों को टोटली ध्यान देना है, क्योंकि कोई गारंटी नहीं। देखिए यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि सभी पेपर्स के अलग अलग टीचर्स होते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है जैसे कि आप लोगों के पीजी में आप लोग पढ़ रहे होते हैं तो एक ही टीचर होती है होम साइंस की, अब वो आप लोगों को चारों पेपर पढ़ाती हैं, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है यूनिवर्सिटी में। यूनिवर्सिटी में हर एक पेपर के लिए एक एक सब्जेक्ट अलग अलग से होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए कुछ टीचर्स हैं कि उठा करके सीधे श्योर सीरीज से ही क्वेश्चंस पूछ देते हैं, ठीक है, और कुछ टीचर्स हैं कि आप लोगों के क्वेश्चन जो है वो सीधे बुक से देते हैं। तो देखिए हालांकि आप लोगों के जो क्वेश्चन है वो आप लोगों के बुक से देना चाहिए, न कि श्योर सीरीज से, क्योंकि श्योर सीरीज में देखिए काफ़ी कुछ हटके दिया रहता है। जैसे कि आप लोग थर्ड पेपर की सीरीज उठा करके देखेंगे तो वहाँ पर जो क्वेश्चन पेपर है ज़्यादा मतलब यानी कि बहुत चीज़ें हट के दिया गया, ठीक है। जो आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर में आप लोगों ने पढ़ा था अनुसंधान वगैरह रिसर्च, ठीक है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों के श्योर सीरीज में दिया गया है, ठीक है।
लेकिन देखिए जो बुक में है आप लोगों के साइंटिफिक राइटिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा गया है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग दोनों ही तैयार करिए, क्योंकि एग्जामिनर जो है वो कोई भरोसा नहीं है कि वो क्वेश्चंस कहाँ से उठाएगा, सीरीज से उठाएगा या फिर बुक से उठाएगा। तो इसलिए मैं कहूँगी आप सभी लोगों को कि आप लोग बुक एंड सीरीज दोनों के ही क्वेश्चंस देख करके तभी जाइएगा एग्जाम देने, ठीक है। देखिए सीरीज के जो क्वेश्चन है आज से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, सारा कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। और देखिए थोड़ी सी डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा चल रही है और थोड़ा मेरे कान में भी पता नहीं क्या ही हो गया, ठीक है, काफ़ी दर्द हो रहा है, तो मैं ज़्यादातर क्लास नहीं ले पा रही हूँ, बहुत ही प्रॉब्लम्स हो गई है इस बार एग्जाम में। बट कोई बात नहीं, जितना भी हमसे बन पड़ेगा वो आप लोगों के लिए करेंगे। और जो आप लोगों का श्योर सीरीज वाला क्लास है, ठीक है, आज अभी मैं हंड्रेड यानी कि क्वेश्चंस का एक क्लास ली हूँ, जिसको आप लोगों के साथ अभी अभी कंप्लीट करूँगी, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चंस का। और एक हंड्रेड क्वेश्चन का क्लास इसके जस्ट बाद अभी पीडीएफ तैयार हो रहा है। इसको तो मैंने केवल इमेज के माध्यम से यानी कि पीडीएफ लेकर के बना रही हूँ, क्योंकि टाइम ही नहीं था, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी। और अभी एक पीडीएफ आप लोगों की तैयार हो रही है, तो इसकी जस्ट बाद क्लास लेंगे और वो आप लोगों को रात के नौ बजे तक यानी कि जो वीडियो होगा वो उसका मिल जाएगा सेकंड पार्ट वाला, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग अपने क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग कर लीजिए। चैनल है आपका Learn with Alpana, और अपने सभी दोस्तों को आप सभी लोग अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा और टेलीग्राम के जरिए शेयर करिए, ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके और I wish आप लोगों का जो थर्ड पेपर है वो बहुत ही अच्छा जाए। ओके, तो चलिए अब हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं हमारा पहला ही क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए जो देखिए जो श्योर सीरीज में आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, यहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे और इसके बाद जो आप लोगों को क्वेश्चन पेपर होगा वो हम पीडीएफ में प्रोवाइड करके, ठीक है, यानी कि टाइपिंग के माध्यम से, कंप्यूटर के यानी कि माध्यम से हम आप लोगों को अगली क्लास देंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए अभी हो नहीं पाया है फर्स्ट क्लास, तो इसलिए मैंने केवल इमेज से ही पीडीएफ लेकर के उसको मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। और देखिए मेन आप लोगों का मुद्दा क्या है कि मैम याद नहीं हो रहा सीरीज के क्वेश्चंस, आप पढ़ाती हैं तो याद हो जाता है, तो बिल्कुल बात सही है, ठीक है। कोई यानी कि कोई बोलता है तो वो ज़्यादा ही दिमाग में बैठता है, ठीक है, बशर्ते ये रहना चाहिए कि आवाज़ जो उसकी वॉइस है वो समझ में आनी चाहिए। तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, ठीक है। यदि आप लोग सो भी रहे हो, ठीक है, पढ़ने का मूड भी नहीं कर रहा है, तो आप लोग वीडियो ओपन कर दीजिए और अपने पास फ़ोन रखिए, ठीक है। और आप लोग आँख बंद करके लेटे भी रहेंगे, केवल वीडियो को सुनते भी रहेंगे ना, तब भी आप लोगों को लगेगा कि हाँ मेरा ये तैयार हो गया, मैंने ये सब सारे क्वेश्चंस पढ़े हुए थे, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप लोगों को अपना करना है। और देखिए टाइम भी बहुत कम है, तो अब आप लोगों को कैसे पढ़ाई करनी है ये आप लोगों को खुद ही तय करना है। वीडियो तो मेरे माध्यम से आप लोगों को मिल जाएगा यूट्यूब पर, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि सामाजिक अनुसंधान को माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका एक क्रमबद्ध वैज्ञानिक प्रक्रिया, सेकेंड ऑप्शन है आपका एक वैज्ञानिक प्रक्रिया, थर्ड ऑप्शन है आपका एक स्वाभाविक प्रक्रिया और फोर्थ ऑप्शन है आपका एक सरल प्रक्रिया। तो देखिए जो सामाजिक अनुसंधान है उसको एक क्रमबद्ध वैज्ञानिक प्रक्रिया माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है वो ही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन है आपका कि वैज्ञानिक प्रणालियों के उपयोग द्वारा प्रश्नों के उत्तर को खोजना किसके, यानी कि किसका उद्देश्य है, यानी कि जो वैज्ञानिक प्रणालियों के उपयोग द्वारा, ठीक है, प्रश्नों के उत्तर को खोजना किसका उद्देश्य होता है। पहला ऑप्शन है आपका सर्वेक्षण का, सेकेंड ऑप्शन है आपका अनुसंधान का, थर्ड है आपका शोध प्र, प्ररचना का और फोर्थ है आपका उपरोक्त सबका, ठीक है।
तो यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि जो वैज्ञानिक प्रणाली है उसके उपयोग द्वारा जो प्रश्नों को, यानी कि प्रश्नों के उत्तर को खोजना जो होता है वो किसके यानी कि किसका उद्देश्य होता है, ठीक है? तो यह उसका उद्देश्य होता है जो आपका अनुसंधान होता है, यानी कि जो रिसर्च होता है, ठीक है? तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन बनेगा, ऑप्शन नंबर आपका सेकेंड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब ये भी कानों में देखिए बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, ठीक है? बोलना लगता है काफ़ी मुश्किल है, बट अब इवनिंग में मैं जाऊँगी डॉक्टर के पास थोड़ा सा दिखाने, तब तक आप लोगों का क्लास जो है वो कंप्लीट करा देती हूँ। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का कि स्वीकृत सिद्धांतों के आधार पर किसी सामाजिक समस्या का आकलन करना कौन सा अनुसंधान कहा जाता है? यानी कि जो स्वीकृत सिद्धांतों के आधार पर जो सामाजिक समस्या का अध्ययन करना है, ठीक है, उसको कौन सा अनुधान सॉरी अनुसंधान कहा जाता है? पहला ऑप्शन है मौलिक अनुसंधान, सेकंड है आपका व्यवहारिक अनुसंधान, थर्ड है वैज्ञानिक अनुसंधान और फोर्थ है आपका सामाजिक अनुसंधान। तो देखिए आपसे बात कही गई है सामाजिक समस्या का अध्ययन करना, ठीक है, तो यानी कि जब सामाजिक समस्या का आप यानी कि अध्ययन करेंगे तो वहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा, तो वहाँ पर देखिए आपका व्यवहारिक अनुसंधान होगा, यानी कि जब भी आप समाज में जा रहे हैं, ठीक है, तो आपके व्यवहार जो होता है वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वहाँ पर रहता है, ठीक है। व्यवहार के यानी कि जब भी आपका व्यवहार जो अच्छा रहेगा, ठीक है, तो वहाँ पर आपको सामाजिक यानी कि जो भी तालमेल बनाना है, यानी कि संबंध किसी से रखना है, ठीक है, तो आपके व्यवहारों पर ही वो नियंत्रण करेगा। तो जो आपकी सामाजिक समस्या का अध्ययन करना है उसको व्यवहारिक अनुसंधान कहा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका सामाजिक अनुसंधान का तार्किक आधार नहीं माना जाता, यानी कि निम्न में से किसको सामाजिक अनुसंधान का तार्किक आधार नहीं माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका सामाजिक घटनाओं में कार्यकरण सॉरी कार्य कारण संबंध है, सेकंड है आपका सामाजिक घटनाओं का अनियमित क्रम है, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक घटनाओं में आदर्श प्रारूपों की संभावना है और फोर्थ है उपर्युक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से किसका सामा यानी कि किसको सामाजिक अनुसंधान का तार्किक आधार नहीं माना गया है, ठीक है, तो जिसको नहीं माना है वो आपकी सामाजिक घटनाओं को अनियमित जो क्रम है उसको नहीं माना गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा option number third sorry second आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमसे नॉट वाले क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। तो जो नॉट वाला क्वेश्चन होगा आपका ऑप्शन नंबर जो सेकंड है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि समाज वैज्ञानिक सामाजिक अभियंता के रूप में सामाजिक समस्याओं के समाधान में महत्वपूर्ण योगदान कर सकता है, यह किसका कथन है? यानी कि यह कथन जो है वो किसका है? यानी कि जो समाज है वो वैज्ञानिक अभियंता के रूप में सामाजिक समस्याओं के समाधान में महत्वपूर्ण योगदान कर सकता है, यह कथन जो है वो किसका है? पहला ऑप्शन है आपका डॉक्टर मजुमदार का, सेकंड है डॉक्टर इरावती कर्वे का, थर्ड ऑप्शन है आपका श्रीमती यंग का और फोर्थ ऑप्शन है डॉक्टर सेठना का, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ये आप जो यानी कि जो समाज है वो वैज्ञानिक सामाजिक अभियंता के रूप में सामाजिक समस्याओं के समाधान में महत्वपूर्ण योगदान कर सकता है, ये जो कथन है ये आपके डॉक्टर मजूमदार का है, ठीक है। यहाँ पर आपका जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान सामाजिक घटनाओं से अंतः संबंध प्रक्रियाओं की व्यवस्थित खोज एवं विश्लेषण की कैसी पद्धति है?
यानी कि जो आपका सामाजिक अनुसंधान, ये सभी देखिए आप लोगों के फ़र्स्ट सेमेस्टर में का ही क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, ठीक है, सीरीज़ के माध्यम से। अब आपको देखना है कि आप लोगों के पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं, आपकी यानी कि साइंटिफिक राइटिंग से क्वेश्चन पूछता है या फिर आप लोगों के फ़र्स्ट सेमेस्टर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। आप लोगों को लगता है कि विज्ञान जो श्योर सीरीज़ है उसमें क्वेश्चन अलग है, मैम के क्वेश्चन अलग है। देखिए जो मेरे क्वेश्चन रहते हैं वो आपको पूर्णतया आप लोगों के सिलेबस पर आधारित रहता है, लेकिन ये सब जो भी आप क्वेश्चन अभी पढ़ रहे हैं सीरीज़ के, ठीक है, यानी कि जो मैं आप लोगों को क्वेश्चन करा रही हूँ, ये सभी आपके बिल्कुल भी फोर्थ सेमेस्टर के सीरी यानी कि सिलेबस के क्वेश्चंस नहीं है। ये आप लोगों के फ़र्स्ट सेमेस्टर का जो फ़र्स्ट एंड सेकंड पेपर है, ठीक है, उससे क्वेश्चंस लिए गए हैं। और देखिए जो टीचर हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटी का भी टीचर है, ज़िम्मेदारी तो अपनी पूरी तरीके से उठा नहीं पा रहे हैं, जिसकी वजह से अब वो लोग जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा इधर उधर से पूछते हैं। वैसे थर्ड पेपर में आप लोगों के देखिए सिलेबस से क्वेश्चन पूछने चाहिए, न कि श्योर सीरीज़ से क्वेश्चन पूछने चाहिए। अब देखना यह है कि पूछता क्या है, यूनिवर्सिटी वाले क्या ही क्वेश्चन बनाए हुए हैं, ठीक है। बट आप लोगों की तैयारी जो है वो तो कम्प्लीटली करनी ही पड़ेगी, चाहे क्वेश्चन कहीं से पूछे, क्योंकि नुकसान तो आप लोगों का होने वाला है, ठीक है। अगर अच्छा होगा तो आप लोग का होगा, नुकसान भी होगा तो आप ही लोगों का होगा, ठीक है। यूनिवर्सिटी वाले इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, बस उनको क्वेश्चन देना है, क्वेश्चन का ऑप्शन आप लोगों को ढूंढ के सही करना है। अब सही करना है, गलत करना है, ये सब आप लोगों की ज़िम्मेदारी है। यानी कि जो क्वेश्चन था कि सामाजिक अनुसंधान सामाजिक घटनाओं से अंतः संबंध प्रक्रियाओं की व्यवस्थित खोज एवं विश्लेषण जो है वो कैसी पद्धति है? सर्वेक्षण पद्धति है, विकासात्मक सॉरी विकासवादी पद्धति है, वैज्ञानिक पद्धति है या फिर गुणात्मक पद्धति है? तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आपका वैज्ञानिक पद्धति, ठीक है। यानी कि जो सामाजिक अनुसंधान है वो सामाजिक घटनाओं से अंतः संबंध प्रक्रियाओं की व्यवस्थित खोज एवं विश्लेषण की वैज्ञानिक पद्धति है, ओके। तो थर्ड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ़ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक सत्य की परस्पर संबंधित प्रक्रियाओं के सॉरी प्रक्रियाओं की विविध खोज और विश्लेषण ही सामाजिक अनुसंधान है, यह कथन किसका है? यानी कि सामाजिक सत्य की परस्पर संबंधित प्रक्रियाओं की विविध खोज और विश्लेषण ही सामाजिक अनुसंधान है, यह कथन किसका है? पहला ऑप्शन है आपका रेडमैन एवं मोरी का, सेकेंड ऑप्शन है आपका श्रीमती पीवी यंग का, थर्ड ऑप्शन है आपका सेल्टिज एवं अन्य का और फोर्थ ऑप्शन है आपका सीवी गुड का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका डिफिनेशन यानी कि जो आपका स्टेटमेंट दिया गया है कि सामाजिक सत्य की परस्पर संबंधित प्रक्रियाओं की विविध खोज और विश्लेषण ही सामाजिक अनुसंधान है, ये कथन किसका है? तो ये जो कथन है फ्रेंड्स ये आपके श्रीमती पीवी यंग का है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो देखिए सेकेंड ऑप्शन है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा श्रीमती पीवी यंग के द्वारा, ठीक है। अगले क्वेश्चन जो यानी कि अगला क्लास जो आप लोगों का हम कराएँगे उसमें आप लोगों के सिलेबस प्लस सीरीज़ के मिक्सअप क्वेश्चन होंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोगों का कि निम्न में से अनुसंधान का यानी कि निम्न में से कौन अनुसंधान का सर्वप्रथम आवश्यक तत्व है? पहला ऑप्शन है आपका प्रारंभिक स्थितियों से परिचय, सेकंड ऑप्शन है आपका भावी कठिनाइयों का आभास, थर्ड ऑप्शन है आपका अनुसंधान समस्या का निर्धारण और फोर्थ ऑप्शन है आपका अनुसंधान व्यय का अनुमान, ठीक है।
देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन अनुसंधान का सर्वप्रथम आवश्यक तत्व होता है, तो देखिए जो सबसे पहला तत्व होता है, ठीक है, वो अनुसंधान समस्या का निर्धारण करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो थर्ड ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि अनुसंधान समस्या का निर्धारण। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सामाजिक अनुसंधान का भौतिक लाभ है, यानी कि सामाजिक अनुसंधान का भौतिक लाभ क्या है? समाज कल्याण की वृद्धि करना, सेकेंड ऑप्शन है आपका सामाजिक नियंत्रण में सहायता, और थर्ड ऑप्शन है आपका विज्ञान की उन्नति में सहायता, और फोर्थ है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए कौन सा सामाजिक अनुसंधान का भौतिक लाभ है, तो आपका सामाजिक कल्याण की वृद्धि, सामाजिक नियंत्रण में सहायता और विज्ञान की उन्नति में सहायता, ये सभी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, भौतिक लाभ में। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि समाजशास्त्रीय अनुसंधान में समाजशास्त्रीय अनुसंधान में मानव समूह के संबंधों का अध्ययन होता है, यह कथन किसका, यानी कि कौन से ऐसे राइटर हैं जिन्होंने कहा है कि समाजशास्त्रीय अनुसंधान में मानव समूह के संबंधों का अध्ययन होता है, ये आपके हिटने के द्वारा कहा गया है। किसके द्वारा कहा गया है? हिटने के द्वारा, बर्नार्ड के द्वारा, श्रीमती यंग, लुंडबर्ग। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही बिल्कुल करेक्ट है, हिटने के द्वारा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान का सैद्धांतिक उद्देश्य क्या है, यानी कि जो सामाजिक अनुसंधान उसका सैद्धांतिक उद्देश्य क्या है। पहला ऑप्शन है आपका सामाजिक जीवन में संबंध, सॉरी सामाजिक जीवन के संबंध में ज्ञान प्राप्त करना। सेकेंड ऑप्शन है आपका सामाजिक घटनाओं समस्याओं के संबंध में ज्ञान प्राप्त करना। थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक तथ्यों के बारे में ज्ञान प्राप्त करना और फोर्थ है उपर्युक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है कि सामाजिक अनुसंधान का सैद्धांतिक उद्देश्य क्या है, तो देखिए जो इसका उद्देश्य है वो सामाजिक जीवन के संबंध में ज्ञान प्राप्त करना, सामाजिक घटनाओं समस्याओं के संबंध में ज्ञान प्राप्त करना और सामाजिक तथ्यों के बारे में ज्ञान प्राप्त करना, ये तीनों ही आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा उपर्युक्त आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सामाजिक अनुसंधान का जो सैद्धांतिक उद्देश्य है, ठीक है, यानी कि उद्देश्य है, ये तीनों ही आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान के दो उद्देश्य होते हैं, ठीक है। पहला उद्देश्य नए तथ्यों की खोज करना है, तो दूसरा उद्देश्य क्या होगा, यानी कि सामाजिक उद्देश्य होता है, इसका दो उद्देश्य है सामाजिक अनुसंधान के, ठीक है। पहला उद्देश्य होता है नए तथ्यों की खोज करना और दूसरा उद्देश्य क्या है। पहला ऑप्शन है इसमें नए तथ्यों का प्रमारी प्रमा, सॉरी प्रमापीकरण। सेकेंड ऑप्शन है आपका पुराने तथ्यों का प्रमापीकरण। थर्ड ऑप्शन है आपका पुराने तथ्यों का सत्यापन। थर्ड ऑप्शन है आपका नए तथ्यों का निर्वाचन, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा कि जो सामाजिक अनुसंधान के दो उद्देश्य होते हैं, पहला तो आपका था कि नए तथ्यों की खोज करना, ठीक है, और दूसरा होता है आपका कि पुराने तथ्यों का सत्यापन करना, ठीक है। तो यहाँ पर पुराने तथ्यों का सत्यापन करना आपके थर्ड पॉइंट वाले ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है, यानी कि थर्ड ऑप्शन में दिया गया है, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या करता है। और सभी लोग शेयर करते रहिए, ठीक है। मैंने आप सभी लोगों से बोला है कि एक लोग जो है वो दो लोगों को यानी कि शेयर करेंगे, तो देखिए बट आप लोग को अब ये काम नहीं करना है, आप लोगों को एक लोगों को आप पाँच लोगों को शेयर करना है, क्योंकि जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी नज़दीक है, परसों ही आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। तो यदि पाँच लोग शेयर करेंगे तभी जाके कुछ सबका हेल्प हो पाएगा, ठीक है। देखिए क्योंकि पता नहीं है सबको और बहुत लोगों के पास श्योर सीरीज भी नहीं है, तो मैं चाहूँगी कि ये जो क्लास है आप लोग इतने लोगों को शेयर करिए कि सभी लोगों को हेल्प मिल पाए और सभी लोग पास हो पाए, किसी का बैक ना लगे और सभी लोग अच्छे नंबर से पास हो पाए, ठीक है। इसलिए आप लोगों की ये जिम्मेदारी बनती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसे सामाजिक अनुसंधान का लक्षण माना जाता है, यानी कि किसको सामाजिक अनुसंधान का लक्षण माना जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान सामाजिक घटना से संबंधित है, बिल्कुल सही बात है। सेकंड ऑप्शन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान सामाजिक घटनाओं के संचालक कारकों की खोज करता है। और थर्ड ऑप्शन है कि सामाजिक अनुसंधान तथ्यों में पारस्परिक संबंधों की खोज करता है। और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी, यानी कि देखिए निम्न में से किसे सामाजिक अनुसंधान का लक्षण माना जाता है, तो इन दोनों को ही सामाजिक अनुसंधान का लक्षण माना जाता है, ठीक है। यानी कि सामाजिक अनुसंधान जो है वो सामाजिक घटना से संबंधित होती है और जो सामाजिक अनुसंधान है ये सामाजिक घटनाओं के संचालक कारकों की खोज करता है। और लास्ट तीसरा सामाजिक अनुसंधान जो है वो तथ्यों में पारस्परिक संबंधों की खोज करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपयुक्त सभी, ओके। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य निकट या दूरस्थ सामाजिक जीवन को समझना और उसके द्वारा सामाजिक व्यवहार पर अधिक नियंत्रण प्राप्त करना है, यह कथन किसका है? यानी कि देखिए एक डिफिनेशन दिया गया है स्टेटमेंट कि जो सामाजिक अनुसंधान है इसका मुख्य उद्देश्य निकट या दूरस्थ सामाजिक जीवन को समझना और उसके द्वारा सामाजिक व्यवहार पर अधिक नियंत्रण प्राप्त करना है। ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? यानी कि डॉक्टर आर एन सक्सेना के अनुसार कहा गया है, श्रीमती यंग के द्वारा, या फिर सेल्टेज एवं अन्य के द्वारा, या फिर जॉर्ज लुंडबर्ग के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा यानी कि ये जो स्टेटमेंट दिया गया है ये आपके श्रीमती यंग के द्वारा दिया गया है, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। देखिए अगला क्वेश्चन है आप लोगों का कि श्रीमती यंग ने सामाजिक अनुसंधान के चार प्रेरक तत्वों का उल्लेख किया है, इनमें से कौन सा तत्व असत्य है? यानी कि देखिए सबसे पहले आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ पर कि श्रीमती यंग ने सामाजिक अनुसंधान के कितने प्रेरक तत्वों का उल्लेख किया है, तो वो आपके चार प्रेरक तत्वों का उल्लेख किया है। देखिए की पॉइंट आप लोग ढूंढ करके रखा करिए, ठीक है, इसे ही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। वैसे यदि टोटली श्योर सीरीज से आप लोगों को क्वेश्चन देगा तो सीधे आप लोगों के पूरा पेपर में यही क्वेश्चन आप लोगों को उतार देंगे, ठीक है। यदि यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों को देना होगा एग्जामिनर को तो ऐसे पेपर तो आप लोगों के बन ही गए होंगे, बट किसी को पता नहीं है कि पेपर में आने वाला क्या है, ठीक है। लेकिन आप लोग की जो तैयारी है वो कंप्लीट नहीं करनी है। हाँ, एक चीज़ मुझे और बोलना था कि काफ़ी लोगों का कहना था कि मैम आप जो पढ़ा रही हैं वो एक भी क्वेश्चन नहीं फंसता है। तो देखिए आप लोग यहाँ पर डीमोटिवेट ना करिए, यदि आप लोग किसी को मोटिवेट नहीं कर सकते हैं तो किसी को आप लोग डिमोटिवेट नहीं करिएगा, ठीक है। देखिए जैसे कि अंकिता पांडे हैं और उनके साथ एक दो लोग और कमेंट करते हैं इस टाइप के। तो देखिए फर्स्ट पेपर का आप लोग का जितना भी क्वेश्चन फंसा था वो सारे आप लोगों के बुक्स के ही क्वेश्चन फंसाए गए थे पेपर में, ठीक है। यानी कि देखिए जो टीचर था वो बुक के क्वेश्चन दिए गए थे, लेकिन आप सेकंड पेपर में आप लोगों की यदि फर्स्ट पेपर के सीरीज से क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, तो आप लोग देखिए ना तो सिलेबस को जिम्मेदार ठहरा सकते हैं और ना ही आप लोग सेकंड पेपर के जो श्योर सीरीज है उसको जिम्मेदार फैला सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर गलती खुद की एग्जामिनर की है, क्योंकि उसने सेकंड पेपर से आप लोगों के क्वेश्चन पूछे ही नहीं थे। बहुत कम क्वेश्चन आप लोगों को सेकंड पेपर से पूछे थे, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन जो था वो आप लोगों के फर्स्ट पेपर से ही क्वेश्चन लिए गए थे, ठीक है। बेशक हम मानते हैं कि जो आप लोगों का first paper and second paper था वो दोनों ही यानी कि मिलते जुलते क्वेश्चन हैं, ठीक है। फिर भी यदि वो श्योर सीरीज से ही क्वेश्चन उठाना था तो उसको सेकंड पेपर के श्योर सीरीज से क्वेश्चन उठाना चाहिए था, ठीक है। और आप लोग सीधे से एकदम वार कर देते हैं कि मैम आपका पढ़ाया हुआ कुछ आता ही नहीं है, तो बिल्कुल कोई बात नहीं, यदि आप लोगों को लगता है कि मेरा पढ़ाया हुआ नहीं आता है तो आप लोग कहीं और से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों के पास होंगे और ये डिमोटिवेट करने वाला कमेंट करके आप लोग कुछ हासिल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे फंसते हैं और ये मुझे पूरी तरीके से अच्छी प्रकार से पता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कहा है कि मैम क्वेश्चंस आए हुए थे, ठीक है। तो मैं दो लोगों की बातों को लेकर के आगे नहीं चलती हूँ और मुझे जो लोग डिमोटिवेट करते हैं वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ठीक है। हालाँकि हाँ, आप इस बात को बहुत ही सिंपली तरीके से बोल सकते हैं कि मैम आज की क्लास में क्वेश्चंस नहीं फंसे थे, ठीक है, बट आप लोग सीधे टैग करते हैं कि मैम आपका पढ़ा हुआ क्वेश्चन ही नहीं फंसता है। ये तो कोई मानने वाली बात ही नहीं है कि मेरा पढ़ा हुआ क्वेश्चन फंसता ही नहीं है एग्जाम में, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान दिया करिए। और आप लोग चाहते हैं कि मैम जो क्वेश्चन बताएँ एग्जैक्ट वही क्वेश्चन फंस जाए, तो देखिए हर पेपर में ऐसा नहीं हो सकता है कि मैं आप लोगों को जो क्वेश्चन बताऊं हर पेपर में फंस जाए, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बाहरी क्वेश्चन भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं और हर एग्जाम में ऐसा होता है। आप किसी भी एग्जाम को दे दे लीजिए और कहीं से भी आप लोग पढ़ लीजिए, एकदम एग्जैक्ट आप लोग सोचिए कि पचहत्तर के पचहत्तर क्वेश्चन आप लोगों को पेपर में छाप दे यहीं से, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर ऐसा पेपर में हो जाए कि पचहत्तर को पचहत्तर क्वेश्चन वो सारा एग्जामिनर मेरा ही क्वेश्चन डाल दे, तो सारे लोगों के तो पचहत्तर ही आ जाएंगे, ठीक है। कोई अलग से उसमें दिखेगा कि नहीं कि कौन बच्चा प्रतिभाशील है, कौन बच्चा क्या है, ठीक है। इस प्रकार से कोई बच्चा दिखेगा ही, मतलब दिखेगा ही नहीं। तो इसलिए कुछ क्वेश्चन बाहरी भी जरूरी होता है। बट हाँ ये है कि श्योर सीरीज से क्वेश्चन दिया है तो आप लोगों को श्योर सीरीज की भी तैयारी कंप्लीटली करनी पड़ेगी, इसलिए मैं आप लोगों को श्योर सीरीज की भी करा दे रही हूँ ताकि आप लोग डिमोटिवेट ना करें किसी को, ठीक है। यदि आप किसी को मोटिवेट नहीं कर सकते तो आप लोग किसी को डिमोटिवेट भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आप लोग का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था कि श्रीमती यंग ने सामाजिक अनुसंधान के चार प्रेरक तत्वों का उल्लेख किया है और निम्न में से कौन सा तत्व असत्य है। पहला ऑप्शन था आपका ज्ञान के प्रति जिज्ञासा होना, सेकेंड ऑप्शन है कार्य कारण संबंधों की खोज करने की इच्छा, थर्ड ऑप्शन है आपका नई और आकर्षक परिस्थितियों का उत्पन्न होना और फोर्थ ऑप्शन है आपका नई प्रणालियों की खोज करना और पुरानी का परीक्षा करना, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि श्रीमती यंग ने है, ठीक है, यंग जो है उन्होंने चार प्रेरक तत्वों का उल्लेख किया था, तो कौन सा ये तत्व जो है वो इसमें से असत्य है, ठीक है, यानी कि कौन सा तत्व गलत है। तो पहला ही ऑप्शन आपका गलत है कि जो ज्ञान के प्रति जिज्ञासा का होना है, ठीक है, यही आपके श्रीमती यंग के द्वारा प्रेरक जो उल्लेख है उसमें से ये नहीं दिया गया है, यानी कि यही असत्य है, ठीक है।
तो जो फ़र्स्ट ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि जिज्ञासा मानव का मौलिक गुण है, ठीक है, यानी कि जो जिज्ञासा है वो मानव का मौलिक गुण है एवं मनुष्य के पर्यावरण की खोज हेतु एक बहुत बड़ी व्यापक शक्ति है। यह विचार निम्न में से किसका है? यानी कि जो जिज्ञासा है, ठीक है, यानी कि जो आपकी जानने की इच्छा होती है, ये मानव का मौलिक गुण होता है, ठीक है, और मनुष्य के पर्यावरण की खोज हेतु एक बहुत बड़ी व्यापक शक्ति है। ये स्टेटमेंट जो है वो किसका है? पहला ऑप्शन है आपका श्रीमती यंग का, सेकंड ऑप्शन है आपका जॉन डीवी का, थर्ड ऑप्शन है आपका कार्ल पियर्सन का और फोर्थ है आपका आपका ए वोल्फ का, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फ़र्स्ट आपका जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि श्रीमती यंग का। इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि जो जिज्ञासा है वो मानव का मौलिक गुण होता है और मनुष्य के पर्यावरण की खोज हेतु एक बहुत बड़ी व्यापक शक्ति है जिज्ञासा, ठीक है। बिल्कुल सही बात है, यदि आपके अंतर्गत देखिए जिज्ञासा होगी तभी आप उस यानी कि कोई भी समस्या है उसका खोज करेंगे, अन्यथा आपको जानने की कोई चीज़ की इच्छा ही नहीं होगी तो आप लोगों के पास बेशक समस्या वो समस्या एक प्रकार की बनी ही रहेगी, ठीक है। आप लोग उसको उसका समस्या समाधान यानी कि समाधान को खोजने की कोशिश ही नहीं करेंगे, क्योंकि आप, आपके पास जिज्ञासा ही नहीं है, आपको जानने की इच्छा ही नहीं है कि इस समस्या का समाधान क्या हो सकता है, ठीक है। आप लोगों को लगेगा समस्या आई है अपने आप टल जाएगी, तो ये बहुत बड़ी गलती होती है कि जो लोग सोचते हैं कि समस्या आई है अपने आप टल जाएगी, ठीक है। कोई भी समस्या आता है उस समस्या का समाधान आप लोगों को स्वयं ढूंढना चाहिए। हाँ बेशक ये हो सकता है कि समस्या आप लोगों के पास है, ठीक है, वो कुछ टाइम बाद करके वो अपने आप ही खत्म हो जाएगा, लेकिन आप लोगों को सोचना चाहिए कि यदि कोई समस्या हमारे पास है तो उस समस्या को हम कितने जल्दी से जल्दी निपटारा करें, कितना जल्दी से जल्दी हम उसका समस्या यानी कि समाधान ढूंढ लें कि हमको उस समस्या से जल्दी ही छुटकारा मिल सके। तो इस प्रकार से आपको जो जानने की इच्छा होती है वो बहुत ही अच्छी लेवल की होती है, जानने की इच्छा ही आपको समस्या का समाधान करती है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है आपका कि अज्ञात घटनाओं के बारे में वैज्ञानिक और क्रमबद्ध अध्ययन कहलाता है, यानी कि जो अज्ञात घटनाएँ हैं उसके बारे में जो आपकी वैज्ञानिक और क्रमबद्ध अध्ययन है उसको क्या कहा जाता है या फिर क्या कहलाता है। पहला ऑप्शन है आपका व्यवहारिक अनुसंधान, सेकेंड ऑप्शन है आपका वैज्ञानिक अनुसंधान, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक अनुसंधान और फोर्थ है आपका विशुद्ध विज्ञान, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का कि अज्ञात घटनाओं के बारे में वैज्ञानिक और क्रमबद्ध अध्ययन कहलाता है, तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका विशुद्ध विज्ञान हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, विशुद्ध विज्ञान। ओके, फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है आपका कि किसने कहा है कि जीवन सॉरी किसने कहा है कि नवीन विज्ञान की प्राप्ति हेतु किए गए व्यवस्थित प्रयत्न को हम अनुसंधान कहते हैं। यानी कि क्वेश्चन क्या कहा गया है कि नवीन विज्ञान की प्राप्ति हेतु किए गए व्यवस्थित प्रयत्न को हम अनुसंधान कहते हैं, ये किसने कहा है? पहला ऑप्शन है आपका सी बी क्रोफोर्ड का, सेकेंड ऑप्शन है आपका सामाजिक विज्ञानों का विशेष सॉरी विश्वशेष और थर्ड ऑप्शन है आपका रेडमैन एवं मोरी ने, और फोर्थ ऑप्शन है आपका श्रीमती पालिन यंग ने, ठीक है। तो यहाँ पर जो देखिए राइट ऑप्शन हो जाएगा कि नवीन ज्ञान की प्राप्ति हेतु किए गए व्यवस्थित प्रयत्नों को हम अनुसंधान कहते हैं। ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? तो ये आपके रेडमैन एवं मोरी के द्वारा कहा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि, कि the field and methods of sociology पुस्तक किसने लिखी है? ध्यान दीजिएगा ये सारे क्वेश्चन देखिए जो यानी कि राइटर वाले होते हैं, पुस्तक वाले होते हैं, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन फंसने भी लगते हैं। क्वेश्चन है आप लोगों का कि the field and methods of sociology पुस्तक के लेखक किस, यानी कि कौन है, या फिर पुस्तक जो है वो किसने लिखी है। पहला ऑप्शन है आपका स्टुअर्ट चेज ने, सेकंड ऑप्शन है आपका जॉर्ज एल लुंडबर्ग ने, और थर्ड ऑप्शन है आपका श्रीमती यंग ने, और फोर्थ ऑप्शन है आपका बर्नार्ड ने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ये जो आपका the field and methods of sociology पुस्तक है ये आपके बर्नार्ड के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा? बर्नार्ड के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक सर्वेक्षण मोटे तौर पर किसी क्षेत्र विशेष के लोगों के रहन सहन तथा कार्य कार्य करने की दशाओं से संबंधित तथ्यों का संकलन है, यह कथन किसका है? यानी कि जो सामाजिक सर्वेक्षण है वो मोटे तौर पर किसी क्षेत्र विशेष के लोगों के रहन सहन तथा कार्य करने की दशाओं से संबंधित तथ्यों का संकलन है, यह कथन किसका है? पहला ऑप्शन है आपका श्रीमती यंग का, सेकंड ऑप्शन है आपका हेनरी ई गैरेट का, थर्ड ऑप्शन है आपका बोगार्डस का, और फोर्थ ऑप्शन है आपका कुर्ट लेविल का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि बोगार्डस का। इनके द्वारा ही ये कथन कहा गया है कि जो सामाजिक सर्वेक्षण है ये मोटे तौर पर किसी क्षेत्र विशेष के लोगों के रहन सहन तथा कार्य करने की दशाओं से संबंधित तथ्यों का संकलन है, ठीक है। ये बोगार्डस के अनुसार कहा गया है। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा उद्देश्य सामाजिक सर्वेक्षण से संबंधित है, यानी कि कौन सा उद्देश्य है जो कि सामाजिक सर्वेक्षण सर्वेक्षण से संबंधित है। पहला ऑप्शन है आपका नवीन ज्ञान की प्राप्ति, सेकेंड ऑप्शन है आपका पुराने नियमों का सत्यापन, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक समस्याओं का अध्ययन, और फोर्थ ऑप्शन है समाज का कल्याण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा कि कौन सा उद्देश्य सामाजिक सर्वेक्षण से संबंधित है, तो आपका सामाजिक समस्याओं का अध्ययन करना ही सामाजिक सर्वेक्षण से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो थर्ड ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सामाजिक समस्याओं का अध्ययन। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि बहुत संकुचित अर्थ में मुझे यह कहना चाहिए कि सर्वेक्षण कभी भी अनुसंधान नहीं है, ठीक है। यानी कि बहुत ही संकुचित अर्थ में मुझे कहना चाहिए कि सर्वेक्षण कभी भी अनुसंधान नहीं है, यह तो एक स्पष्टीकरण है, यह परिकल्पना की परीक्षा के स्थान पर समस्याओं को परिभाषित करता है, यह कथन किसने कहा है? यानी कि ये जो स्टेटमेंट दिया गया है ये किसके अनुसार दिया गया है? स्टुअर्ट चेपिन के द्वारा या फिर पार्क के अनुसार या फिर श्रीमती यंग के अनुसार या फिर बर्जेस के अनुसार, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए ये जो स्टेटमेंट दिया गया था वो आपके पार्क के अनुसार दिया गया है, ठीक है? यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप लोग कह सकते हैं कि जो survey methods in social investigation, ठीक है, survey methods in social investigation पुस्तक किसने लिखी है? पीबी यंग ने, कार्ल पियर्सन ने, सेकेंड ऑप्शन है आपका मार्क एब्राम्स ने, या फिर थर्ड और फोर्थ ऑप्शन है आपका ए सी मोजर ने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए survey methods in social investigation जो पुस्तक है ये आपके A C sorry C A Moser के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। यानी कि जो फोर्थ ऑप्शन होगा यही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक सर्वेक्षण निम्न में किससे संबंधित नहीं है। ध्यान दीजिएगा, नॉट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे कि सामाजिक सर्वेक्षण निम्न, निम्न में किससे संबंधित नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका सामाजिक समस्याओं से, सेकंड ऑप्शन है आपका सामाजिक संस्थाओं से, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक घटनाओं से और फोर्थ है अ और ब दोनों, ठीक है, यानी कि या फिर अ और ब दो, ब दोनों कहिए या फिर क और ख दोनों आप लोग कहिए, ठीक है। तो देखिए जो यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा सामाजिक सर्वेक्षण किससे संबंधित नहीं है, तो आपके सामाजिक समस्याओं एंड सामाजिक समस-, सॉरी सामाजिक संस्थाओं से संबंधित नहीं है, ये सामाजिक घटनाओं से संबंधित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा अ और ब दोनों, या फिर आप इसको बोल सकते हैं क और ख दोनों। ओके, तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक सर्वेक्षण के बारे में निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है। ध्यान दीजिएगा, नॉट वाले क्वेश्चन है कि सामाजिक सर्वेक्षण के बारे में निम्न में से यानी कि निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है। पहला ऑप्शन है इसका संबंध सामान्य व अमूर्त समस्याओं से होता है। सेकेंड ऑप्शन है यह उपकल्पना का कार्य करता है जिससे नए सिद्धांत की सृष्टि होती है। और थर्ड ऑप्शन है आपका कि इसका उद्देश्य मानव विज्ञान में वृद्धि करना होता है। और फोर्थ आपका है कि उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं, ठीक है। यानी कि देखिए जो सामाजिक सर्वेक्षण के बारे में कौन सा कल, कथन जो है वो सही नहीं है, जो नॉट वाले क्वेश्चंस दिए गए हैं वही आपको बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सभी कथन सत्य है, कोई भी यहाँ पर कथन गलत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा, उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ ही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि सामाजिक सर्वेक्षण के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। अब देखिए आपसे एक क्वेश्चन और पूछ दिया कि सामाजिक सर्वेक्षण के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। पहला ऑप्शन है यह सूक्ष्म और गहन अध्ययन पर बल देता है। सेकेंड ऑप्शन है आपका कि यह प्रायः पेशेवर आधार पर नहीं किया जाता है। और थर्ड ऑप्शन है आपका कि इसके लिए उपकल्पना की आवश्यकता नहीं होती। और फोर्थ ऑप्शन है यह एक प्रकार से व्यक्तिगत अध्ययन होता है, ठीक है, यानी कि यह एक प्रकार से व्यक्तिगत अध्ययन होता है, ठीक है। तो देखिए जो सामाजिक सर्वेक्षण होता है, ठीक है, इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए इसके लिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन है वो आपका है कि इसके लिए उपकल्पना की आवश्यकता नहीं होती, यानी कि जो समा, सामाजिक सर्वेक्षण होता है उसके लिए यानी कि जो आपका उपकल्पना होता है, यानी कि हाइपोथेसिस जो होता है, ठीक है, उसकी आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पर जो आपका थर्ड ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में किसको सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य माना जाता है, ठीक है, यानी कि किसको सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य माना जाता है। पहला ऑप्शन है कार्य कार्य कारण संबंध का ज्ञान, सेकंड ऑप्शन है आपका उपकल्पना की परीक्षा, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक घटना का वर्णन और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो आपको बताना है कि किसको सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि कार्य कारण का संबंध का ज्ञान होना चाहिए, उपकल्पना की परीक्षा और सामाजिक घटना का वर्णन, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी इन तीनों को ही सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य माना जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसे सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य नहीं माना जाता है। ध्यान दीजिएगा, आपसे नोट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कौन सा सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य नहीं माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका व्यवहारिक सूचना प्रदान करना, सेकेंड ऑप्शन है सामाजिक सिद्धांतों का मूल्यांकन, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक समस्या का वर्णन और फोर्थ ऑप्शन है आपका विस्तृत अध्ययन पर बल। ओके, तो यहाँ पर देखिए जो आपका पूछा गया है कि सामाजिक सर्वेक्षण का उद्देश्य नहीं है, तो आपका विस्तृत अध्ययन पर जो बल देना होता है वो आपका एक प्रकार से सामाजिक सर्वेक्षण का अध्ययन जो सॉरी उद्देश्य जो होता है वो नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि सामाजिक सर्वेक्षण के लिए किस घटना को स्वीकार किया जाता है, ठीक है, यानी कि जो आपका सामाजिक सर्वेक्षण है उसके लिए किस घटना को स्वीकार किया जाता है। पहला ऑप्शन है जो कि भौगोलिक रूप से सीमित हो, सेकेंड ऑप्शन है जिसका निश्चित सामाजिक अर्थ व महत्व हो, थर्ड ऑप्शन है आपका कि जिसको मापा जा सकता है और फोर्थ है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो सामाजिक सर्वेक्षण के लिए यानी कि किस घटना को स्वीकार किया जाता है, तो आपका जो भौगोलिक रूप से सीमित हो, ठीक है, जिसका निश्चित सामाजिक अर्थ व महत्व हो और जिसको मापा जा सकता है, ये सभी आपके सामाजिक सर्वेक्षण के लिए यानी कि घटना को स्वीकार करता है या फिर किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
अच्छा ये क्वेश्चन आप लोगों का डबल आ गया है, ठीक है, उनतीस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, इसके बाद यहाँ से क्वेश्चन है। वैसे ये क्वेश्चन तो समझ में आ नहीं रहा, बट चलिए मैं बोल रही हूँ, आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सारे क्वेश्चन जो है वो क्लियर आप लोग को समझ में आ जाएंगे, ठीक है। उतना भी नहीं है कि क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सामाजिक सर्वेक्षण की विशेषता नहीं है। ध्यान दीजिएगा, नॉट वाले क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि निम्न में से कौन सामाजिक सर्वेक्षण की विशेषता नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका कि इसमें किसी समुदाय की रचना व क्रियाओं के सामाजिक पक्ष का अध्ययन होता है। सेकेंड ऑप्शन है इसका संबंध समाज की अत्यंत महत्वपूर्ण सामाजिक समस्याओं से है। थर्ड ऑप्शन है आपका कि यह वैज्ञानिक पद्धति का सामान्य स्वरूप है जिसमें प्रायः गुणात्मक विधि का प्रयोग होता है। और फोर्थ है कि इसका उद्देश्य सामाजिक सुधार या सामाजिक प्रगति भी है, ठीक है। तो इसका जो देखिए राइट ऑप्शन होगा कि यानी कि एक विशेषता नहीं है सामाजिक सर्वेक्षण का, वो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है कि यह एक वैज्ञानिक पद्धति का सामान्य स्वरूप है जिसमें प्रायः गुणात्मक विधि का प्रयोग होता है। तो ये आपका सामाजिक सर्वेक्षण की विशेषता नहीं है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक सर्वेक्षण बहुधा ही होता है, यानी कि जो सामाजिक सर्वेक्षण है वो बहुधा ही होता है। व्यक्तिगत अनुसंधान, सेकेंड ऑप्शन है आपका सहकारी अनुसंधान, थर्ड ऑप्शन है आपका गैर सरकारी अनुसंधान और फोर्थ ऑप्शन है आपका संस्थात्मक अनुसंधान, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सामाजिक सर्वेक्षण बहुधा ही होता है वो आपका सहकारी अनुसंधान होता है, ठीक है। यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकेंड जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सहकारी अनुसंधान। अगला क्वेश्चन है आपका कि मोजर ने, देखिए क्वेश्चन है, मोजर ने सामाजिक सर्वेक्षण की चार प्रकार की विषय सामग्री का उल्लेख किया है, निम्न में से कौन सा अध्ययन क्षेत्र उन्होंने नहीं बताया। यानी कि इन्होंने, यानी कि जो मोजर है उन्होंने सामाजिक सर्वेक्षण के चार प्रकार की विषय सामग्री का उल्लेख किया है, ठीक है। आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से आपको बताना है कि कौन सा अध्ययन क्षेत्र उन्होंने नहीं बताया। पहला ऑप्शन है आपका जनसंख्यात्मक विशेषताएं, सेकेंड ऑप्शन है आपका सामाजिक पर्यावरण, थर्ड ऑप्शन है आपका मानवीय क्रियाएं और फोर्थ ऑप्शन है आपका विचार एवं दृष्टिकोण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन है कि मोजर ने सामाजिक सर्वेक्षण की चार प्रकार की विशेषताएं बताई हैं और कौन से इस, यानी कि कौन सा क्षेत्र जो है वो उन्होंने इसमें से नहीं बताया था। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका मानवीय क्रियाएं हो जाएंगे, यानी कि जो थर्ड ऑप्शन है इसको इन्होंने नहीं बताया था मोजर ने, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि कैंपबेल ने, सॉरी, कैंपबेल ने सामाजिक सर्वेक्षण के क्षेत्र और अध्ययन विषय को चार भागों में विभाजित किया है, निम्न में से कौन सा भाग उन्होंने नहीं बताया। यानी कि जो कैंपबेल हैं उन्होंने सामाजिक सर्वेक्षण के क्षेत्र या और अध्ययन विषय को चार भागों में विभाजित किया, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा भाग उन्होंने नहीं बताया था। पहला ऑप्शन है आपका पर्यावरणीय तथ्य, सेकेंड ऑप्शन है आपका व्यवहारात्मक तथ्य, fourth option sorry third option है ज्ञान, विचार, दृष्टिकोण, उद्देश्य और महत्वाकांक्षाओं का स्तर और फोर्थ ऑप्शन है आपका समूहगत तथ्य, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, यानी कि जो कैंपबेल है इन्होंने सामाजिक सर्वेक्षण के क्षेत्र और अध्ययन विषय को इन्होंने भी चार भागों में ही विभाजित किया गया था, यानी कि किया था, ठीक है। उन्होंने जो समूहगत तथ्य है, ठीक है, इसको उन्होंने नहीं बताया था, बाकी इसमें से जो तीन है उन्होंने बताया हुआ था, ठीक है। तो जो फोर्थ ऑप्शन होगा यही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यही नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान की प्रकृति प्रायः सैद्धांतिक होती है जबकि सामाजिक सर्वेक्षण की प्रकृति होती है, यानी कि सामाजिक अनुसंधान की जो प्रकृति होती है वो प्रायः यानी कि सैद्धांतिक होती है, लेकिन जो सामाजिक सर्वेक्षण की प्रकृति होती है वो कैसी होती है। पहला ऑप्शन है सामाजिक, सेकंड है व्यवहारिक, थर्ड है आपका सामान्य और फोर्थ है असामान्य, ठीक है। तो देखिए जो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा कि जो सामाजिक सर्वेक्षण की प्रकृति होती है, ठीक है, वो आपका व्यवहारिक होता है, ठीक है। इससे रिलेटेड हमने एक क्वेश्चन और ऊपर देख लिया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ओके। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक सर्वेक्षण निम्न में किससे संबंधित होता है, यानी कि जो सामाजिक सर्वेक्षण है वो किससे संबंधित होता है। पहला ऑप्शन है विशिष्ट व्यक्तियों से, सेकंड ऑप्शन है विशिष्ट स्थानों से, थर्ड ऑप्शन है आपका विशिष्ट व्यवस्थाओं से और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सबसे, ठीक है। तो देखिए जो सामाजिक सर्वेक्षण होता है, ठीक है, वो यानी कि किससे संबंधित होता है जो सामाजिक सर्वेक्षण है। तो देखिए विशिष्ट व्यक्तियों, विशिष्ट स्थानों और विशिष्ट व्यवस्थाओं, ठीक है, इन तीनों से ही सामाजिक सर्वेक्षण जो है वो संबंधित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सबसे। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान और सामाजिक सर्वेक्षण के उद्देश्य में है, यानी कि उद्देश्य में है अधिकांश समानता, पर्याप्त असमानता या फिर भिन्नता। थर्ड ऑप्शन है आपका थोड़ी सी भिन्नता और फोर्थ है परस्पर असंबद्धता, ठीक है। तो देखिए जो सामाजिक अनुसंधान और सामाजिक सर्वेक्षण के उद्देश्य में है, ठीक है, वो परस्पर असंबद्धता है, ठीक है, क्या है, असंबद्धता है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन जो होगा वही बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा, परस्पर असंबद्धता, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि कौन सा सामाजिक सर्वेक्षण एक समस्या विशेष के प्रति जनता में जागरूक उत्पन्न करने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि कौन सा सामाजिक सर्वेक्षण है जो कि समस्या विशेष के प्रति जनता में जागरूकता उत्पन्न करने के लिए प्रयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका तथ्य संकलन सर्वेक्षण, सेकेंड ऑप्शन है आपका विवरणात्मक सर्वेक्षण, थर्ड ऑप्शन है आपका प्रचारात्मक सर्वेक्षण और फोर्थ है आपका संगणना सर्वेक्षण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कौन सा सामाजिक सर्वेक्षण एक समस्या विशेष के प्रति जनता में जागरूकता उत्पन्न करने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो ये आपका प्रचारात्मक सर्वेक्षण होता है, यानी कि आप जनता को जागरूक कर रहे हैं कैसे, प्रचार करके, ठीक है, तो यानी कि प्रचारात्मक सर्वेक्षण के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि भारत जैसे अर्ध विकसित देशों में कौन सा सर्वेक्षण अधिक उपयोगी है? यानी कि जो आपका इंडिया है, अपना भारत, ठीक है, इसमें अविकसित देश है, ठीक है, यानी कि जो भारत जैसे अविकसित देश है, इसमें कौन सा सर्वेक्षण अधिक उपयोगी है? पहला ऑप्शन है आपका निदानात्मक सर्वेक्षण, सेकंड ऑप्शन है आपका प्रसंगात्मक सर्वेक्षण, थर्ड ऑप्शन है आपका विवरणात्मक सर्वेक्षण और फोर्थ ऑप्शन है आपका सामान्य सर्वेक्षण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि यानी कि जो भारत जैसे अर्ध विकसित देशों में कौन सा सर्वेक्षण अधिक उपयोगी होगा, तो ये आपका सामान्य सर्वेक्षण यानी कि जो जनरल सर्वेक्षण होगा यही आपका सबसे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि सामान्य सर्वेक्षण। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा सर्वेक्षण अत्यंत खर्चीला माना जाता है, यानी कि सबसे अधिक खर्चीला जो सर्वेक्षण होता है वो कौन सा होता है। देखिए एक टॉपिक आपका यहाँ पर उठाया गया है सर्वेक्षण और उसी से रिलेटेड इतने सारे भयंकर क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, ठीक है। यदि एक क्वेश्चन कंफ्यूज हुआ तो आप सारे क्वेश्चन में कंफ्यूजन होता जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग इस क्लास को लगभग दो से तीन बार या चार बार आप लोग देख लीजिए एग्जाम तक, यानी कि एग्जाम से पहले तक, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सर्वेक्षण अत्यंत ही खर्चीला है। पहला ऑप्शन है आपका पुनरावृत्ति सर्वेक्षण, सेकंड ऑप्शन है आपका निदर्शन सर्वेक्षण, थर्ड ऑप्शन है आपका गुणात्मक सर्वेक्षण और फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन है आपका संगणना सर्वेक्षण, ठीक है। तो आपको बताना है कि कौन सा सर्वेक्षण सबसे खर्चीला माना जाता है। तो देखिए जो सबसे खर्चीला सर्वेक्षण होता है वो आपका संगणना सर्वेक्षण होता है, ठीक है, यानी कि जो गणना करना होता है, संगणना होता है, ठीक है, ये सबसे ज्यादा खर्चीला सर्वेक्षण के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन आपका सबसे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि ग्रामीण उड़ीसा में जाति एवं व्यवसाय का सर्वेक्षण निम्न में से किसका उदाहरण है, यानी कि जो ग्रामीण उड़ीसा है, ठीक है, इसमें जाति एवं व्यवसाय का सर्वेक्षण निम्न में से किसका उदाहरण है। पहला ऑप्शन है आपका प्रसंगात्मक सर्वेक्षण, सेकंड ऑप्शन है आपका सामान्य सर्वेक्षण, थर्ड ऑप्शन है आपका सैंपल सर्वेक्षण और फोर्थ है आपका विवरणात्मक सर्वेक्षण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा कि जो ग्रामीण उड़ीसा में जाति एवं व्यवसाय का सर्वेक्षण होता है वो निम्न में से किसका उदाहरण है, तो ये आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट होगा प्रसंगात्मक सर्वेक्षण, ठीक है। यानी कि जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए आई होप आप सभी लोगों के आज के जो स्क्रीन पर क्वेश्चन है अच्छे से नहीं समझ में आ रहे होंगे, बट आप लोग ध्यान थोड़ा सा दीजिएगा, थोड़ी प्रॉब्लम थी इसलिए मैंने इस टाइप के क्वेश्चन यानी कि लिया हुआ है, ठीक है, यानी कि इस प्रकार से, वरना मैं अगली क्लास में जो आप लोगों को क्वेश्चन कराऊँगी कोशिश करूँगी पीडीएफ यदि बन जाता है, मैंने काम दे करके आई हूँ सर को, यदि क्वेश्चन यानी कि पीडीएफ तैयार हो जाते हैं तो मैं आप लोगों को टाइपिंग वाले क्वेश्चन कराऊँगी, वरना फिर इसी प्रकार से पीडीएफ के फॉर्म में ही क्वेश्चन को सॉल्व कराऊँगी, क्योंकि देखिए बहुत कम टाइम बचा है और मैं चाहती हूँ कि जल्दी जल्दी आप लोगों को सारे क्लासेस प्रोवाइड कर दिया जाए। कल यानी कि कल बारह बजे तक सारे क्लासेस जो है आपको प्रोवाइड कर दिया जाए, ताकि आप लोग अच्छे से तैयारी अपनी जो है वो कम्प्लीटली कर लें, ठीक है।
यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि एक विशाल क्षेत्र में अध्ययन करने के लिए, ठीक है, एक विशाल क्षेत्र में अध्ययन करने के लिए निम्न में से कौन सी प्रणाली का प्रयोग बढ़ता जा रहा है? यानी कि एक विशाल क्षेत्र में अध्ययन करने के लिए निम्न में से कौन सी प्रणाली का प्रयोग बढ़ता जा रहा है? पहला ऑप्शन है अंतिम सर्वेक्षण का, सेकेंड ऑप्शन है आपका निदर्शन सर्वेक्षण, थर्ड ऑप्शन है आपका नियमित सर्वेक्षण और फोर्थ है आपका आवृत्तिपूर्ण सर्वेक्षण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड हो जाएगा, यानी कि निदर्शन सर्वेक्षण का, ठीक है, यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सामाजिक सर्वेक्षण की उपयोगिता नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नॉट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कौन सा सामाजिक सर्वेक्षण की उपयोगिता नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका सामाजिक विकास में सहायक, सेकेंड ऑप्शन है आपका वैज्ञानिक विशुद्धता, थर्ड ऑप्शन है आपका सीमित क्षेत्र और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपकल्पनाओं का आधार। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि कौन सा सामाजिक सर्वेक्षण की उपयोगिता नहीं है, तो वो आपका सीमित क्षेत्र होता है जो सामाजिक सर्वेक्षण की उपयोगिता नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसको सामाजिक सर्वेक्षणों की सीमा नहीं माना जाता, यानी कि किसको सामाजिक सर्वेक्षण की सीमा नहीं माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका अधिक समय व धन का व्यय, सेकंड ऑप्शन है आपका संदेह परक विश्वसनीयता, थर्ड ऑप्शन है आपका ऐतिहासिकता का सॉरी ऐतिहासिक का अभाव और फोर्थ ऑप्शन है विषय वस्तु से प्रत्यक्ष संबंध, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है, इसका राइट ऑप्शन होगा विषय वस्तु से प्रत्यक्ष संबंध, यानी कि जो सामाजिक सर्वेक्षण है किसको सीमा नहीं माना जाता, तो ये आपके विषय वस्तु के जो प्रत्यक्ष संबंध होता है इसको नहीं माना जाता है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान की योजना किसकी भांति एक जटिल प्रक्रिया है, यानी कि जो सामाजिक अनुसंधान की योजना है ये किसके भांति एक जटिल प्रक्रिया है। पहला ऑप्शन है आपका यंत्र निर्माण, सेकेंड ऑप्शन है आपका वस्त्र निर्माण, थर्ड ऑप्शन है आपका भवन निर्माण और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो थर्ड होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि भवन निर्माण, ठीक है, थर्ड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसे सामाजिक अनुसंधान का प्रथम सोपान माना जाता है, यानी कि किसको सामाजिक अनुसंधान का प्रथम सोपान माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका संबंधित साहित्य का प्रारंभिक सर्वेक्षण, सेकंड ऑप्शन है आपका प्रारंभिक विचार या आवश्यकता और समस्या का क्षेत्र, सेकंड ऑप्शन है आपका अनुसंधान प्रक्रिया का चुनाव और फोर्थ ऑप्शन है आपका विशिष्ट अनुसंधान की समस्या का निर्धारण। यानी कि देखिए जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि सामाजिक अनुसंधान का प्रथम सोपान माना जाता है वो आपके हो जाएगा प्रारंभिक विचार या फिर आवश्यकता या फिर समस्या का जो क्षेत्र होता है वो सामाजिक अनुसंधान का प्रथम सोपान उसको माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान में पूर्व अध्ययन से क्या लाभ है, यानी कि जो सामाजिक अनुसंधान है इसमें पूर्व अध्ययन से क्या लाभ है। पहला ऑप्शन है आपका अध्ययन के दौरान आने वाली कठिनाइयों का अनुमान हो जाता है। सेकेंड ऑप्शन है आपका निदर्शन के चुनाव में सहायता प्राप्त होती है। थर्ड ऑप्शन है आपका सूचना स्रोतों की खोज हो जाती है और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए जो सामाजिक अनुसंधान में पूर्व अध्ययन से क्या लाभ होता है सामाजिक अनुसंधान में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अध्ययन के दौरान आने वाली कठिनाइयों का अनुमान हो जाता है, ठीक है, निदर्शन के चुनाव में सहायता प्राप्त होती है और सूचना स्रोतों की खोज हो जाती है। ओके, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है आपका कि अनुसंधान के पहले ही पूर्व परीक्षा से क्या लाभ प्राप्त होता है, यानी कि अनुसंधान के पहले ही जो पूर्व परीक्षण होता है उससे क्या लाभ प्राप्त होता है। पहला ऑप्शन है अध्ययन संबंधी यंत्रों का उपयोगिता का, यानी कि यंत्रों की उपयोगिता का ज्ञान हो जाता है। सेकेंड ऑप्शन है आपका कि अध्ययन हेतु सर्वाधिक उपयुक्त पद्धति का ज्ञात हो जा, ज्ञात हो जाती है। थर्ड ऑप्शन है आपका पद्धति शास्त्रीय सुधारों की आवश्यकता का ज्ञान हो जाता है और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि अनुसंधान के पहले ही पूर्व परीक्षण से क्या लाभ प्राप्त होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ हो जाएगा उपर्युक्त सभी। ये सभी लाभ हमको प्राप्त होते हैं, यानी कि पूर्व परीक्षण से, यानी कि अनुसंधान के पहले, ठीक है, जो पूर्व परीक्षण होता है उससे ये तीनों ही लाभ महत्वपूर्ण रूप से होते हैं। ओके, तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन वैज्ञानिक अध्ययन का अंग सोपान नहीं है, यानी कि कौन सा वैज्ञानिक अध्ययन का अंग सोपान नहीं है। पहला ऑप्शन है उपकल्पना का निर्माण, सेकंड ऑप्शन है आपका अवलोकन एवं आंकड़ों का संकलन, थर्ड ऑप्शन है आपका प्राप्त आंकड़ों का सत्यापन और फोर्थ ऑप्शन है सामान्यीकरण या सिद्धांत का निरूपण, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चंस पूछे गए थे कि निम्न में से कौन वैज्ञानिक अध्ययन का अंग सोपान नहीं है, तो जो नहीं होगा फ्रेंड्स तो आपका हो जाएगा प्राप्त आंकड़ों का सत्यापन, ठीक है, यानी कि जो थर्ड ऑप्शन है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, प्राप्त आंकड़ों का सत्यापन। अगला क्वेश्चन है आपका कि समाजशास्त्रियों में सीम, सीमित समस्याओं के अध्ययन का कष्ट उठाने का धैर्य नहीं होता है तथा वे प्रायः ऐतिहासिक दार्शनिकता का महान विधियों की ओर अधिक प्रवृत्त होते हैं, यह कथन किसका है। यानी कि एक बार फिर से स्टेटमेंट को सुनिएगा कि जो समाजशास्त्री हैं इनमें सीमित समस्या सॉरी सीमित समस्याओं के अध्ययन का कष्ट उठाने का धैर्य नहीं होता है तथा वे प्रायः ऐतिहासिक दार्शनिकता की महान विधियों की ओर अधिक प्रवृत्त होते हैं, यह कथन किसका है। स्टू स्टुअर्ट चेपिन का है, लुंडबर्ग का है, श्रीमती यंग का है या फिर स्टूफर का है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका सेकंड हो जाएगा लुंडबर्ग का, यानी कि ये जो स्टेटमेंट ऊपर दिया गया है, ठीक है, ये आपके लुंडबर्ग के द्वारा दिया गया है, यानी कि इन्होंने ही ये कथन दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सेकेंड ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि समस्त संबंधित व्यक्तियों से प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करके सर्वेक्षण करना किस विधि का उदाहरण, यानी कि समस्त व्यक्ति संबंधित व्यक्तियों से, ठीक है, प्रत्यक्ष यानी कि आमने सामने से संपर्क कर यानी कि स्थापित करके जो सर्वेक्षण करना होता है वो किस विधि का उदाहरण होता है। पहला ऑप्शन है आपका संगणना विधि, सेकंड है आपका निदर्शन विधि, थर्ड ऑप्शन है आपका अवलोकन विधि और फोर्थ ऑप्शन है आपका प्रश्नावली विधि, ठीक है। तो इस प्रकार की यानी कि जो प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करके सर्वेक्षण करना होता है वो आपकी संगणना विधि कहलाती है, ठीक है। कौन सी विधि? संगणना विधि, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि अनुसंधान संबंधी सूचनाओं की प्राप्ति हेतु निम्न में से किस प्रपत्र की रचना की जाती है, यानी कि जो अनुसंधान संबंधी जो सूचनाएं होती हैं उसकी प्राप्ति के लिए, ठीक है, यानी कि जो अनुसंधान संबंधी सूचना है उसको प्राप्त करने के लिए किस प्रपत्र की रचना की जाती है। पहला ऑप्शन है आपका प्रश्नावली, सेकंड है आपका साक्षात्कार प्रदर्शिका, थर्ड ऑप्शन है आपका अनुसूची और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ ही राइट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। यानी कि देखिए जो अनुसंधान सूचना सॉरी अनुसंधान संबंधों संबंधी जो सूचनाएं होती हैं इसकी प्राप्त के लिए, ठीक है, कौन से प्रपत्र की रचना की जाती है, तो आपके प्रश्नावली, साक्षात्कार प्रदर्शिका और अनुसूची, इन तीनों की ही यानी कि रचना की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसका उपयोग प्रायः विवरणात्मक साक्षात्कार में किया जाता है, यानी कि जो किसका उपयोग है ऐसा जो कि विवरणात्मक साक्षात्कार में उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका साक्षात्कार प्रदर्शिका, सेकंड ऑप्शन है आपका प्रश्नावली, थर्ड ऑप्शन है आपका अनुसूची और फोर्थ ऑप्शन है आपका अवलोकन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, उसका राइट ऑप्शन होगा आपका साक्षात्कार प्रदर्शिका, ठीक है, यानी कि जो विवरणात्मक साक्षात्कार होता है, ठीक है, उसमें किसका उपयोग किया जाता है या फिर उपयोग किया जाता है, वो आपके साक्षात्कार प्रदर्शिका का उपयोग किया जाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखिए हम लोगों ने अभी तक फिफ्टी क्वेश्चन अपने कंप्लीट कर लिए हैं, सो ठीक है, यानी कि fifty plus fifty two question complete किए हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि सामाजिक अनुसंधान में सूचना संपादन में कौन सी क्रिया नहीं करनी पड़ती है, यानी कि जो सामाजिक अनुसंधान होता है सूचना संपादन में उसमें कौन सी क्रिया नहीं करनी पड़ती। पहला ऑप्शन है सूचना को क्रमबद्ध रूप से लगाना, सेकेंड ऑप्शन है आपका कार्यकर्ताओं की प्रविष्टि की जांच, थर्ड ऑप्शन है आपका स्पष्ट प्रविष्टियों की को ठीक से लिखना और फोर्थ ऑप्शन है आपका कोड नंबर डालना, ठीक है। तो देखिए जो सामाजिक अनुसंधान में सूचना संपादन में कौन सी प्रक्रिया नहीं करनी पड़ती है वो आपकी जो होती है वो स्पष्ट प्रवे यानी कि प्रविष्टियों को ठीक से लिखना, ठीक है, यही प्रक्रिया नहीं करनी पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो थर्ड होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि स्पष्ट प्रविष्टियों को ठीक से लिखना। ओके, चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन पूर्व अध्ययन की उपयोगिता नहीं है, यानी कि कौन इन चारों ऑप्शन में से पूर्व अध्ययन की उपयोगिता नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका निदर्शन चयन में सहायता मिलना, सेकंड ऑप्शन है आपका सूचना स्रोतों को खोज कर, यानी कि सूचना स्रोतों को खोज होना, की होना चाहिए था यहाँ पर, सूचना स्रोतों की खोज होना, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है कि अध्ययन के दौरान आने वाली कठिनाइयों को दूर हो जाना, और फोर्थ ऑप्शन है अध्ययन की अवधि एवं व्यय का अनुमान हो जाना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से कौन पूर्व अध्ययन की उपयोगिता नहीं है, ध्यान दीजिएगा सारे क्वेश्चन आप लोग रट्टा मार लीजिएगा, ठीक है। कौन पूर्व अध्ययन की उपयोगिता नहीं है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि अध्ययन के दौरान आने वाली कठिनाइयों का दूर हो जाना ही ये आपके अध्ययन की उपयोगिता जो है वो नहीं है, ठीक है, यानी कि नहीं है। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन आपका थर्ड होगा बिल्कुल करेक्ट। अगला क्वेश्चन है आपका कि प्रतिवेदन का निर्माण एवं प्रकाशन सामाजिक अनुसंधान का कौन सा सोपान है, ठीक है। देखिए अभी प्रतिवेदन के बारे में हम लोगों ने आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है, क्लास में आप लोगों को चैप्टर वाइज जो हमने नाइन चैप्टर पढ़ाया है, ठीक है, उसमें से ये सारे क्वेश्चंस है प्रतिवेदन से संबंधित, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर भी आपसे क्वेश्चन पूछा दिया है कि प्रतिवेदन का निर्माण एवं प्रकाशन सामाजिक अनुसंधान का कौन सा सोपान है। पहला है आपका प्रथम, चतुर्थ, षष्ठम या फिर अंतिम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो अंतिम लास्ट होता है यानी कि प्रतिवेदन का जो निर्माण होता है, ठीक है, उसका प्रकाशन जो होता है वो सामाजिक अनुसंधान का अंतिम सोपान होता है, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि पूर्व परीक्षण पद्धति शास्त्रीय प्रामाणिकता का आधार है, ठीक है, यानी कि जो पूर्व परीक्षण है वो पद्धति शास्त्रीय प्रामाणिकता का आधार है जो कि प्ररचना के व्यवहारिक उपयोग का भौतिक ज्ञान प्राप्त करने में सक्षम होता है। यह कथन किसका है? पहला ऑप्शन है आपका श्रीमती यंग का, सेकंड ऑप्शन है आपका एकॉफ का, थर्ड ऑप्शन है आपका कुर्ट लेविन का और फोर्थ ऑप्शन है आपका बर्नार्ड का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ये आपका करेक्ट जो हो जाएगा वो आपका एक ऑफ का है, ठीक है। यानी कि ये जो स्टेटमेंट दिया गया है कि पूर्व परीक्षण पद्धति शास्त्रीय प्रामाणिकता का आधार है जो कि प्ररचना के व्यवहारिक उपयोग का भौतिक ज्ञान प्राप्त करने में सक्षम होता है, यह कथन किसका है? तो आपका ए कॉफ का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठ एवं वैज्ञानिक अध्ययन की आवश्यकता किस कारण होती है, यानी कि जो सामाजिक अनुसंधान है इसमें वस्तुनिष्ठता एवं जो वैज्ञानिक अध्ययन होता है इसकी आवश्यकता किस कारण पर होती है। पहला ऑप्शन है आपका मौलिक तथ्यों की प्राप्ति, सेकंड ऑप्शन है आपका वास्तविकता का ज्ञान और फोर्थ सॉरी थर्ड ऑप्शन है आपका वैज्ञानिकता की प्राप्ति और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा यानी कि वस्तुनिष्ठ, यानी कि सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठ एवं वैज्ञानिक अध्ययन की जो आवश्यकता होती है ये किस कारण होती है, तो ये आपके मौलिक तथ्यों की प्राप्ति, वास्तविकता का ज्ञान और वैज्ञानिकता की प्राप्ति, इन तीनों पर ही होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो था वही बिल्कुल करेक्ट था। अगला क्वेश्चन है हमारा कि एक अच्छे अनुसंधानकर्ता की शारीरिक विशेषता क्या है, यानी कि एक अच्छे अनुसंधानकर्ता की शारीरिक विशेषता क्या होती है। पहला ऑप्शन है आपका पहला ऑप्शन है आपका अध्यवसाय, ठीक है, अध्यवसाय। सेकंड ऑप्शन है आपका रचनात्मक विचार व्यक्ति, थर्ड ऑप्शन है आपका सतर्कता और फोर्थ ऑप्शन है आपका आत्मनियंत्रण, ठीक है। तो देखिए एक अच्छे अनुसंधानकर्ता की शारीरिक विशेषता जो होती है वो आपका अध्यवसाय होता है, ठीक है, अध्यवसाय यहाँ पर यानी कि फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक सफल सामाजिक अनुसंधानकर्ता की व्यवहारिक विशेषता क्या है, यानी कि जो एक सफल सामाजिक अनुसंधानकर्ता है उसकी एक व्यवहारिक विशेषता क्या होती है। पहला ऑप्शन है सहनशीलता, सेकेंड ऑप्शन है आपका आकर्षक व्यक्तित्व, थर्ड ऑप्शन है आपका व्यवहार कुशलता और फोर्थ ऑप्शन है आपका विषय का पूर्ण ज्ञान, ठीक है। तो एक ये जो एक सफल सामाजिक अनुसंधानकर्ता होता है उसका जो व्यवहारिक विशेषता होती है, ठीक है, वो उसकी व्यवहारिक विशेषता क्या होती है, उसका व्यवहार जो होता है वो कुशलता, यानी कि व्यवहार कुशलता ही उसकी व्यवहारिक विशेषता होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि एक अच्छे सामाजिक अनुसंधानकर्ता की विषय संबंधी विशेषता क्या है, यानी कि जो एक अच्छा सामाजिक अनुसंधानकर्ता है उसकी विषय संबंधी विशेषता क्या है। पहला ऑप्शन है आपका संगठन शक्ति, सेकेंड ऑप्शन है आपका प्रशिक्षण एवं अनुभव, थर्ड ऑप्शन है विचारों की स्पष्टता और फोर्थ ऑप्शन है आपका समस्या पर एकाग्रता, ठीक है। तो देखिए जो एक अच्छे समा-, सामाजिक अनुसंधानकर्ता के विषय संबंधी विशेषता होती है वो समस्या पर एकाग्रता, यानी कि क्या समस्या उस पर वो एकाग्रचित होकर के उस समस्या का समाधान ढूंढता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि एक सफल अनुसंधानकर्ता की अनुसंधान क्रिया सबसे सॉरी फिर से एक बार इस क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। यानी कि एक सफल अनुसंधानकर्ता की अनुसंधान क्रिया संबंधी विशेषता क्या है। पहला ऑप्शन है अध्ययन विधियों एवं यंत्रों का ज्ञान, सेकंड ऑप्शन है आपका विषय में रुचि, थर्ड ऑप्शन है आपका विषय का ज्ञान और फोर्थ ऑप्शन है आपका शीघ्र निर्णय की क्षमता। तो देखिए जो एक सफल अनुसंधानकर्ता होता है, ठीक है, उसकी जो अनुसंधान क्रिया संबंधी जो विशेषता होती है वो क्या होती है, तो वो आपका अध्ययन विधियों एवं यंत्रों का ज्ञान होता है, ठीक है। यानी कि जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि किसी सामाजिक शोधकर्ता में कौन सी बौद्धिक विशेषता होना आवश्यक, यानी कि आप कोई भी सामाजिक शोधकर्ता यानी कि सामाजिक शोधकर्ता यदि आप हैं, ठीक है, तो कौन सी वहां पर बौद्धिक विशेषता होना जो है वो आवश्यक होता है। पहला ऑप्शन है आपका विचारों की स्पष्टता और तार्किक शक्ति, सेकेंड ऑप्शन है आपका रचनात्मक विचार शक्ति और बौद्धिक ईमानदारी, थर्ड ऑप्शन है आपका शीघ्र निर्णय और गणितीय योग्यता और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी, ठीक है। ये सभी आपके सामाजिक शोधकर्ता में बौद्धिक विशेषता होनी चाहिए, यानी कि विचारों की स्पष्टता और तार्किक शक्ति होनी चाहिए, ठीक है, रचनात्मक विचार शक्ति होनी चाहिए और बौद्धिक ईमानदारी होनी चाहिए, शीघ्र निर्णय, निर्णय और गणितीय योग्यता भी होनी चाहिए। ओके, तो इस प्रकार से यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ जो होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता प्राप्त करने के मार्ग में कौन सी कठिनाई आती है? यानी कि जब आप सामाजिक अनुसंधान करते हैं तो वहाँ पर वस्तुनिष्ठता और यानी कि ऑब्जेक्टिविटी जो होती है उसको प्राप्त करने में उस मार्ग में, ठीक है, कौन सी कठिनाई आती है? पहला ऑप्शन है आपका अनुसंधानकर्ता का व्यक्तिगत हित या फिर स्वार्थ। सेकंड ऑप्शन है आपका भावात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव। थर्ड ऑप्शन है आपका अभिनति पक्षपात के विभिन्न स्रोत और फोर्थ है आपका उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन अनुसंधान प्ररचना नहीं है, ठीक है, यानी कि जो अनुसंधान प्ररचना है वो नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका अन्वेषणात्मक, सॉरी अन्वेषणात्मक और फोर्थ सॉरी सेकंड है प्रयोगात्मक या फिर परीक्षणात्मक। थर्ड ऑप्शन है आपका परिकल्पनात्मक और फोर्थ ऑप्शन है आपका वर्णनात्मक, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है कि अनुसंधान प्रचा सॉरी प्ररचना नहीं है कौन, यानी कि अनुसंधान प्ररचना नहीं है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका परिकल्पनात्मक होगा, ठीक है, यानी कि जो आपका थर्ड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, परिकल्पनात्मक अनुसंधान प्ररचना नहीं है। ओके, तो थर्ड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि प्ररचना का अर्थ है योजना बनाना, ठीक है, यानी कि जो प्ररचना होता है उसका अर्थ है योजना बनाना, अर्थात निर्णय लेने की स्थिति उत्पन्न होने की स्थिति उत्पन्न होने के पूर्व ही निर्णय लेने की प्रक्रिया ही प्ररचना है। ये किसने कहा है? पहला ऑप्शन है आपका एकॉफ ने, सेकंड है कर्लिंगर ने, थर्ड है आपका ओपेनहीम में, और फोर्थ ऑप्शन है आपका श्रीमती पीवी यंग ने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ये जो आपका डिफिनेशन यानी कि स्टेटमेंट दिया गया है ये आपके एकॉफ के अनुसार दिया गया है, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फर्स्ट है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि किसने कहा है कि प्ररचना असफलता के विरुद्ध बीमा है, यह अंत अंततोगत्वा, ठीक है, यह अंततोगत्वा कम खर्चीली प्रक्रिया है क्योंकि इस इससे अनुसंधान निष्फल नहीं होता है। पहला ऑप्शन है लुंडबर्ग का, सेकंड ऑप्शन है आपका सेल्टिज एवं अन्य का, थर्ड ऑप्शन है आपका ओपेनहीम का और फोर्थ ऑप्शन है आपका एक ऑफ का, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ये भी आपका जो स्टेटमेंट दिया गया है वो आपके एक ऑफ के अनुसार दिया गया है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सारे स्टेटमेंट देखिए दो तीन तीन चार अभी तक मैंने स्टेटमेंट बताया वो सारे ही आपके एक ऑफ के दिए गए हैं, ठीक है। ऊपर मैंने श्रीमती यंग के द्वारा दिया गया, तो थोड़ा सा स्टेटमेंट आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्या पता आप लोगों के एग्जाम में पूछ दे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में किसका प्रकार्य अर्थपूर्ण समस्याओं के स्पष्ट उत्तर प्राप्त करने में हमारी सहायता करता है, यानी कि किसका प्रकार्य अर्थपूर्ण समस्याओं के स्पष्ट उत्तर प्राप्त करने में हमारी सहायता करता है। पहला ऑप्शन है आपका अनुसंधान योजना, सेकंड है अनुसंधान प्ररचना, थर्ड ऑप्शन है आपका अनुसंधान प्रतिवेदना और फोर्थ है अनुसंधान उपकरण। तो यहाँ पर देखिए जो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर जो सबसे करेक्ट होगा वो आपका सेकेंड हो जाएगा, यानी कि अनुसंधान प्ररचना, ठीक है। तो राइट ऑप्शन आपका सेकेंड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि अनुसंधान प्ररचना को एक प्रकार से माना जाता है, यानी कि जो अनुसंधान प्ररचना है उसको एक प्रकार से माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका अनुसंधान कार्यक्रम का प्रतिदर्श, सेकेंड ऑप्शन है आपका अनुसंधान कार्यक्रम का स्पष्टीकरण, सेकेंड सॉरी थर्ड ऑप्शन है आपका अनुसंधान कार्यक्रम का अभिकल्प और फोर्थ ऑप्शन है आपका अनुसंधान कार्यक्रम की अनुक्रमणिका, ठीक है। यानी कि जो अनुसंधान प्ररचना को एक प्रकार से माना जाता है वो क्या माना जाता है, वो आपको अनुसंधान कार्यक्रम की अनुक्रमणिका माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर जो आपका देखिए यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि अनुसंधान कार्यक्रम की अनुक्रमणिका अनुसंधान प्रचारता को एक प्रकार से माना जाता है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि निम्न में से किस अध्ययन में किसी सामाजिक घटना की खोज की जाती है, यानी कि किस अध्ययन में किसी सामाजिक घटना की खोज की जाती है। पहला ऑप्शन है आपका निरूपणात्मक प्ररचना, सेकेंड ऑप्शन है आपका निदानात्मक प्ररचना, थर्ड ऑप्शन है आपका वर्णनात्मक प्ररचना और फोर्थ है आपका परीक्षणात्मक प्ररचना, ठीक है। यानी कि किस अध्ययन में किसी सामाजिक घटना की खोज की जाती है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट हो जाएगा निरूपणात्मक प्ररचना, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सर्वथा योजनाबद्ध रूप में अनुसंधान कार्य को आरंभ करना और योजना की रूपरेखा को तैयार करना कहलाता है। पहला ऑप्शन है प्रकल्पना या परिकल्पना, सेकंड है आपका वस्तुनिष्ठता, थर्ड ऑप्शन है आपका स्रोत शोध प्ररचना और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। यानी कि जो सर्वथा योजनाबद्ध रूप में अनुसंधान कार्य को आरंभ करना और योजना की रूपरेखा को तैयार करना कहलाता है वो क्या कहलाता है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा शोध प्ररचना, ठीक है। तो यानी कि जो आपका थर्ड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बन जाएगा, शोध प्ररचना, ठीक है। चलिए चलेंगे अब लोग हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि एक शोध प्रारूप अनुसंधान का तार्किक एवं व्यवस्थित आयोजन निर्देशन है, यह कथन किसका है। यानी कि एक शोध प्रारूप, ठीक है, शोध प्रारूप अनुसंधान का तार्किक एवं व्यवस्थित आयोजन निर्देशन है, यह कथन किसका है। पहला ऑप्शन है आपका स्टुअर्ट चेपिन का, सेकेंड ऑप्शन है आपका आर एल एकॉफ का, थर्ड ऑप्शन है आपका कर्लिंगर का और फोर्थ ऑप्शन है आपका पीवी यंग का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका श्रीमती पीवी यंग या फिर पीवी यंग ही है यहाँ पर, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यानी कि इनका एक कथन है कि एक शोध प्रारूप अनुसंधान का तार्किक एवं व्यवस्थित आयोजन निर्देशन है, ठीक है, पीवी यंग के द्वारा कहा गया है। अगला क्वेश्चन है आपका कि जब किसी अनुसंधान कार्य का उद्देश्य किसी सामाजिक घटना में अंतर्निहित कारणों को ढूंढ निकालना हो तो उससे संबंध रूपरेखा को कहा जाता है। यानी कि जब किसी अनुसंधान कार्य का उद्देश्य जो है वो किसी सामाजिक घटना में अंतर्निहित कारणों को जब ढूंढ निकालना हो तो उससे संबद्ध जो रूपरेखा होती है उसको क्या कहा जाता है। पहला ऑप्शन है आपका निदानात्मक शोध का शोध प्ररचना, सेकेंड है आपका अन्वेषणात्मक शोध प्ररचना, थर्ड है वर्णनात्मक शोध प्ररचना और फोर्थ है आपका प्रयोगात्मक प्रयोगात्मक शोध प्ररचना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन हो जाएगा अन्वेषणात्मक शोध प्ररचना, ठीक है, यानी कि जो सेकंड ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निर्णयों को क्रियान्वित करने की स्थिति आने से पूर्व निर्णय लेने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, या फिर क्वेश्चन है कि निर्णयों को क्रियान्वित करने की स्थिति आने से पूर्व निर्णय लेने की प्रक्रिया है उसको कहा जाता है। पहला ऑप्शन है आपका प्रतिवेदन, सेकंड ऑप्शन है आपका निर्देश चयन, थर्ड है आपका अवलोकन और फोर्थ है शोध प्ररचना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ये आपका राइट ऑप्शन आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि शोध प्ररचना ही आपके निर्णयों को क्रियान्वित करने की स्थिति आने से पूर्व निर्णय लेने की जो प्रक्रिया होती है उसको शोध प्ररचना कहा जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित शोध प्ररचनाओं यानी कि प्ररचनाओं में से कौन समस्याओं का वास्तविक ज्ञान प्राप्त करके उस यानी कि उनके समाधान ढूँढने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। एक बार फिर से इस क्वेश्चन को समझिएगा कि क्वेश्चन क्या पूछा है कि जो शोध प्ररचना है, ठीक है, इसमें से कौन समस्याओं का वास्तविक ज्ञान प्राप्त करके उनके समाधान ढूँढने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है। पहला ऑप्शन है आपका अन्वेषणात्मक प्ररचना, सेकेंड है आपका निदानात्मक प्ररचना और थर्ड है आपका परीक्षात्मक प्ररचना और फोर्थ है आपका वर्णनात्मक प्ररचना। देखिए किसी भी समस्याओं का वास्तविक ज्ञान प्राप्त करके उसमें समाधान ढूँढने की जो सर्वाधिक उपयुक्त होती है, ठीक है, वो आपका निदानात्मक प्ररचना होती है। निदानात्मक यानी कि समस्या, यानी कि समस्या क्या है, ठीक है, उन समस्याओं का समाधान करने के लिए सबसे पहले आपको निदानात्मक प्ररचना यानी कि सर्वाधिक जो होती है वो उपयुक्त होती है। ओके, तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि सामान्य सॉरी सामान्यतः कौन सी घटनाएँ अनुसंधानकर्ता को प्रेरित करती हैं, यानी कि सामान्यतः कौन सी जो घटना है वो आपके अनुसंधानकर्ता को, ठीक है, प्रेरित करती है। पहला ऑप्शन है आपका संक्रमणकालीन घटना, सेकंड है आपका सीमांत व्यक्तियों से प्राप्त विवरण, थर्ड ऑप्शन है आपका सामाजिक ढांचे में विभिन्न स्थितियां और फोर्थ है आपका उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए जो यानी कि ऐसी कौन सी घटना है जो अनुसंधानकर्ता को प्रेरित करती है, तो ये तीनों ही यानी कि संक्रमणकालीन घटना, सीमांत व्यक्तियों से प्राप्त विवरण और सामाजिक ढांचे में विभिन्न स्थितियां, ये तीनों ही आपके अनुसंधानकर्ता को प्रेरित करती हैं, यानी कि मोटिवेट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सॉरी फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से सामान्यतः कौन सी घटनाएँ अनुसंधानकर्ता को प्रेरित नहीं करती है, यानी कि कौन सी ऐसी घटनाएँ हैं जो अनुसंधानकर्ता को प्रेरित नहीं करती है। पहला ऑप्शन है आपका स्पष्ट घटनाएँ, सेकेंड ऑप्शन है आपका व्याधिकीय घटनाएँ, थर्ड ऑप्शन है आपका परिचितों की प्रतिक्रियाएं और फोर्थ ऑप्शन है आपका व्यक्तियों की विशेषताएँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका परिचितों की प्रतिक्रियाएं हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट, यानी कि सामान्यतः ऐसी कौन सी घटनाएँ जो अनुसंधानकर्ता को प्रेरित नहीं करती हैं, तो जो परिचितों की प्रतिक्रियाएं होती हैं ये आपके अनुसंधानकर्ता को प्रेरित नहीं करती है। ओके, चलिए देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन अन्वेषणात्मक प्ररचना का कार्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा, अन्वेषणात्मक प्ररचना का कार्य नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका कि विज्ञान की सीमाओं में विस्तार करके उसके क्षेत्र का विकास करना। सेकेंड ऑप्शन है आपका पूर्व निर्धारित परिकल्पना का तत्कालिक स्थितियों के संदर्भ में परीक्षण करना। थर्ड ऑप्शन है आपका सामान्य महत्व की समस्याओं की ओर अनुसंधानकर्ता को प्रेरित करना। और फोर्थ ऑप्शन है विभिन्न अनुसंधान प्रणालियों के प्रयोग की संभावनाओं का स्पष्टीकरण करना। ठीक है, इसमें से कौन आपके अन्वेषणात्मक प्ररचना का कार्य नहीं है? तो जो नहीं है फ्रेंड्स वो आपका क्या है? सामान्य महत्व की समस्याओं की ओर अनुसंधानकर्ता को प्रेरित करना, यही आपके यानी कि अन्वेषणात्मक प्राचार्य का कार्य नहीं है, प्ररचना का कार्य नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यही नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका कि अधिक निश्चित अनुसंधान की दृष्टि से प्रासंगिक प्रकल्पना के निरूपण में सहायक अनुभव प्राप्त करने के लिए अन्वेषणात्मक अनुसंधान आवश्यक है, यह कथन किसका है? यानी कि जो स्टेटमेंट दिया गया है कि अधिक निश्चित अनुसंधान की दृष्टि से प्रासंगिक प्राकल्पना के निरूपण में सहायक अनुभव प्राप्त करने के लिए अन्वेषणात्मक अनुसंधान आवश्यक है, यह कथन किसका है? पहला ऑप्शन है आपका सेल्टिज एवं अन्य का, सेकेंड ऑप्शन है आपका ओपेनहीम का, थर्ड ऑप्शन है आपका आर एल एकॉफ का और फोर्थ ऑप्शन है आपका गुडे एवं एवं हार्ट का। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका राइट ऑप्शन है सेल्टिज एवं अन्य का। ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि विभिन्न विद्वानों ने वर्णना वर्णनात्मक, ठीक है, वर्णनात्मक अध्ययनों में किस प्रणाली की सहायता से सूचनाएं एकत्र की है? यानी कि कौन से ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने वर्णनात्मक अध्ययनों में किस प्रणाली की सहायता से, यानी कि किस प्रणाली की सहायता से सूचनाएं एकत्र की है? पहला ऑप्शन है साक्षात्कार एवं प्रश्नावली, सेकंड ऑप्शन है आपका सामुदायिक रिकॉर्ड एवं विश्लेषण, थर्ड ऑप्शन है आपका सहभागी अवलोकन और फोर्थ ऑप्शन है आपका उपर्युक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सभी हो जाएगा, यानी कि जो विभिन्न विद्वान हैं उन्होंने वर्णनात्मक अध्ययनों में इन सभी प्रणाली की सहायता से सूचनाएं एकत्र की है। ठीक है, यानी कि साक्षात्कार एवं प्रश्नावली, सामुदायिक रिकॉर्ड का विश्लेषण, सहभागी अवलोकन, इन सभी यानी कि यानी कि सभी प्रणालियों की सहायता से सूचनाएं एकत्र की है विभिन्न विद्वानों ने। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि कौन से अनुसंधान कार्य में स्वयं शोधकर्ता ही समस्या का समाधान करने में लग जाता है, यानी कि कौन से अनुसंधान कार्य में जो यानी कि शोधकर्ता है वो स्वयं ही समस्या का समाधान करने में लग जाता है। पहला ऑप्शन है आपका परीक्षणात्मक, सेकंड ऑप्शन है आपका अन्वेषणात्मक, थर्ड ऑप्शन है आपका निदानात्मक और फोर्थ ऑप्शन है आपका वर्णनात्मक। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका निदानात्मक हो जाएगा। ठीक है, राइट ऑप्शन आपका थर्ड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, निदानात्मक। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसने तीन प्रकार के परीक्षणात्मक अध्ययनों का उल्लेख किया है, यानी कि किसने तीन प्रकार के परीक्षणात्मक अध्ययनों का उल्लेख किया है? ये चेपिन ने किया है, जॉन मैज ने किया है, या फिर पीवी यंग ने किया है, या फिर आर एल एकॉफ ने किया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे कि निम्न में से किसने तीन प्रकार के परीक्षणात्मक अध्ययनों का उल्लेख किया है, ये आपके जॉन मैज के द्वारा किया गया है, ठीक है। जो जॉन मैज थे इन्होंने तीन प्रकार के परीक्षणात्मक अध्ययनों का उल्लेख किया था। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर आपका जो सेकंड है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि किसी समूह या समुदाय की जनसंख्या, आयु समूह, प्र, प्रजातीय लक्षण, शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य, शिक्षा, आवास की सॉरी आवास का अध्ययन निम्न में से किससे यानी कि किससे संबंधित है। पहला ऑप्शन है आपका वर्णनात्मक प्ररचना, सेकंड ऑप्शन है आपका परीक्षणात्मक प्ररचना, थर्ड ऑप्शन है आपका निरूपणात्मक प्ररचना और फोर्थ है निदानात्मक प्ररचना, ठीक है। यानी कि आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है कि किस समूह या फिर समुदाय की जनसंख्या, आयु समूह, प्रजातीय लक्षण, शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य, शिक्षा, आवास का अध्ययन निम्न में से किससे संबंधित है, ठीक है। तो ये सभी आपके किससे संबंधित है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ये आपका वर्णनात्मक प्ररचना से संबंधित है। ओके, तो यहाँ पर जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि वर्णनात्मक प्ररचना से। अगला क्वेश्चन है आपका कि देखिए क्वेश्चन है आपका कि अन्वेषणात्मक शोध प्ररचना की सफलता के लिए निम्न में से किसे अनिवार्य, वन मिनट इस क्वेश्चन को थोड़ा सा डाउटनेस है, ठीक है, अनिवार्यता रहेगा, ठीक है। यानी कि देखिए ये जो क्वेश्चन है कि अन्वेषणात्मक शोध प्ररचना की सफलता के लिए निम्न में से किस अनिवार्यता का अनुपालन किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया गया संबंधित साहित्य का अध्ययन, सेकंड ऑप्शन है आपका नवीन सर्वेक्षण, थर्ड है उक्त दोनों और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ये आपका संबंधित साहित्य का अध्ययन, ठीक है, यही आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि जो संबंधित साहित्य का अध्ययन है यह अन्वेषणात्मक शोध प्ररचना की सफलता के लिए, ठीक है, इसकी अनिवार्यता का अनुपालन करता है, यानी कि साहित्यिक साहित्य का अध्ययन, सॉरी संबंधित साहित्य का जो अध्ययन होता है इसकी अनिवार्यता का अनुपालन करता है। ओके, तो फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है आपका कि क्वेश्चन है अपने संकुचित अर्थ में व्यक्तिगत प्रलेख किसी व्यक्ति के द्वारा अपनी निजी कार्यों, अनुभव और विश्वासों का एक स्वतः लिखित सहज वर्णन है, यह कथन किसका है। यानी कि जो स्टेटमेंट दिया गया है कि अपने संकुचित अर्थ में व्यक्तिगत प्रलेख किसी व्यक्ति के द्वारा अपने निजी कार्यों, अनुभव और विश्वासों का एक स्वतः लिखित सहज वर्णन है, यह किसका कथन है, यानी कि ये जो कथन है किसका है। पहला ऑप्शन है आपका George Mays, sorry John Mays का, थर्ड ऑप्शन सॉरी सेकंड है जहोडा एवं कुक का, थर्ड ऑप्शन है आपका पी एच मान का और फोर्थ है श्रीमती पी वी यंग का, ठीक है। तो ये जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर आपका जो है जहोदा एवं कुक, यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जहोदा एवं कुक, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और अगला क्वेश्चन है आपका कि विवाह विच्छेद, मित्रता, प्रेम और वैवाहिक संबंध में जैसे कोमल सामाजिक संबंधों से संबंधित तथ्य किससे ज्ञात होते हैं। पहला ऑप्शन है आपका संस्मरण से, सेकंड ऑप्शन है आपका आत्मकथा से, थर्ड ऑप्शन है आपका डायरिया से और फोर्थ ऑप्शन है आपका पत्र। डायरिया मतलब जो डायरी वगैरह होती है, ठीक है, डायरिया से, और फोर्थ आपका पत्र, ठीक है। तो इसमें देखिए जो राइट ऑप्शन होगा ये आपका पत्र सबसे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो विवाह विच्छेद है, मित्रता है, प्रेम है, वैवाहिक संबंध है, ठीक है, जैसे ये जो कोमल सामाजिक संबंध है इनसे संबंधित तथ्य जो होते हैं वो किससे ज्ञात होते हैं, वो आपके पत्र से ज्ञात होते हैं, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखेंगे अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि व्यक्तिगत प्रलेख अपने परिचित रूप में अधिक मूल्यांकन होते हैं, यह विचार किसका है? यानी कि जो व्यक्तिगत प्रलेख होते हैं वो अपने अपरिचित रूप में अधिक मूल्यांकन होते हैं, ठीक है, मूल्यांकन होते हैं। तो ये विचार जो है वो किसका है? पहला ऑप्शन है आपका सी एस मोजर का, सेकंड है ऑप्शन आपका पी एच मान का, थर्ड ऑप्शन है आपका जॉन मेज का और फोर्थ है आपका आर एल एकॉफ का, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि सी ए मोजर का, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सी ए मोजर। अगला क्वेश्चन है आपका कि सरकारी सूचनाओं का निम्न में कौन सा गुण उल्लेखनीय है, यानी कि जो सरकारी सूचनाएं हैं इसमें से कौन सा गुण उल्लेखनीय है। पहला ऑप्शन है आपका अधिकांश सूचनाएँ खाना पूरी मात्रा में होती है, ठीक है, यानी कि <clears throat> सॉरी अधिकांश सूचनाएँ खाना पूरी मात्रा में होती है। सेकंड ऑप्शन है आपका कि इनके प्रयोग पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। थर्ड ऑप्शन है आवश्यक सूचनाएँ शीघ्र उपलब्ध होती हैं और फोर्थ ऑप्शन है आपका कुछ पक्षों को विशेष समर्थन दिया जाता है। तो देखिए जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, ठीक है, कि सरकारी सूचनाओं को निम्न में कौन सा गुण उल्लेखनीय है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि इनके प्रयोग पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन इसका आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि किसके द्वारा एक विस्तृत क्षेत्र में फैले हुए व्यक्तियों से प्रत्यक्ष संबंध स्थापित करके महत्वपूर्ण तथ्यों को प्राप्त कर लिया जाता है, यानी कि किसके द्वारा विस्तृत क्षेत्र में फैले हुए व्यक्तियों से प्रत्यक्ष संबंध स्थापित करके महत्वपूर्ण तथ्यों को प्राप्त कर लिया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका अनुसूची, सेकंड है आपका अवलोकन, थर्ड है साक्षात्कार और फोर्थ है आपका प्रश्नावली। ओके, तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि प्रश्नावली। ओके, तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि जनगणना रिपोर्ट, पुलिस रिकॉर्ड, यात्रा वर्णन और सर्वेक्षण रिपोर्ट किस स्रोत से संबंधित तथ्य है। पहला ऑप्शन है प्राथमिक, सेकंड है द्वितीयक, थर्ड है तृतीयक और फोर्थ है कोई नहीं। तो ये आपका द्वितीयक स्रोत के अंतर्गत आएगा, ठीक है, यानी कि जनगणना रिपोर्ट, पुलिस रिकॉर्ड, वर्णन यात्रा और सर्वेक्षण रिपोर्ट, ठीक है, ये सभी आपके द्वितीयक स्रोत से संबंधित तथ्य हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि लिखित सामग्री का उपयोग करते समय किस बात की जांच करना आवश्यक होता है, यानी कि जब आप लिखित सामग्री का उपयोग कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको उपयोग करते समय किस बात की जांच करना आवश्यक है। पहला ऑप्शन है आपका परिशुद्धता की सीमा, सेकंड ऑप्शन है आपका साधनों की विश्वसनीयता, थर्ड ऑप्शन है आपका संकलन की समयावधि और फोर्थ है उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी। यानी कि देखिए जो लिखित सामग्री है उसका उपयोग करते समय आपको किस बात की जाँच करना आवश्यक होता है। सबसे पहले आप उसमें देखेंगे कि परिशुद्धता है या नहीं, ठीक है, जो साधन है वो विश्वसनीय है या नहीं, और जो संकलन है उसकी समयावधि क्या है, कब का वो प्रकाशित किया गया है या कब का यानी कि लिखा गया है, ठीक है। तो इन सभी का आपको यानी कि जांच करना आवश्यक हो जाता है। तो राइट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ ही आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसे व्यक्तिगत प्रलेखों की सीमा दोष माना जाता है, यानी कि किसको व्यक्तिगत प्रलेखों की सीमा दोष माना जाता है। पहला ऑप्शन है आपका वैधता की समस्या, सेकंड ऑप्शन है आपका उपलब्धि की कठिनाई, थर्ड ऑप्शन है आपका विश्वसनीयता की समस्या और फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। तो देखिए आपको बताना है कि किसे व्यक्तिगत प्रलेखों की सीमा दोष माना जाता है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपर्युक्त सभी, इन सभी को सीमा दोष माना जाता है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि किसने कहा है कि वे तथ्य प्राथमिक होते हैं जिन्हें एक विशेष अनुसंधान समस्या को हल करने के प्रयोग हेतु एकत्र किया जाता है, यानी कि किसने कहा है कि वे जो तथ्य हैं वो प्रमाणिक सॉरी प्राथमिक होते हैं जिन्हें एक विशेष अनुसंधान समस्या को हल करने के प्रयोग हेतु एकत्र किया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका रॉबर्टसन एवं राइट, सेकंड ऑप्शन है आपका गुडे एवं हैट, थर्ड ऑप्शन है आपका श्रीमती पीवी यंग और फोर्थ ऑप्शन है आपका जॉन मेज, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा वो आपके श्रीमती पीवी यंग के द्वारा कहा गया है कि वे जो तथ्य हैं वो प्राथमिक होते हैं जिन्हें एक विशेष अनुसंधान समस्या को हल करने के लिए प्रयोग हेतु एकत्र किया गया है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा पीवी यंग। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में कौन सी सामग्री प्रथम स्तर पर प्राप्त संकलित की जाती है जिसके संकलन और प्रशासन का उत्तरदायित्व तो उसके प्राथमिक अधिकारी के अधीन होता है। पहला ऑप्शन है आपका प्राथमिक सामग्री सामग्री, सेकंड ऑप्शन है आपका द्वितीयक सामग्री, थर्ड ऑप्शन है आपका तृतीयक सामग्री और फोर्थ ऑप्शन है आपका क एवं घ दोनों ही, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो राइट है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ हो जाएगा क और ग दोनों, ठीक है, यानी कि क और गो यानी कि प्राथमिक और तृतीयक, ये दोनों ही आपके बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन तथ्य संकलन का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं है, यानी कि कौन सा तथ्य संकलन का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका रेडियो अपील, सेकंड ऑप्शन है आपका मतपत्र, थर्ड ऑप्शन है आपका अवलोकन और फोर्थ ऑप्शन है आपका प्रश्नावली, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो पूछा गया है कि कौन तत्व संकलन का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं है, वो आपका अवलोकन हो जाएगा। अवलोकन जो होता है वो आपका संकलन का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं होता है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन जो होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन जीवन इतिहास का एक प्रकार नहीं है। ध्यान दीजिएगा, जीवन इतिहास का एक प्रकार नहीं है, नॉट वाले क्वेश्चंस पूछे गए हैं। पहला ऑप्शन है आपका कि प्रेरित आत्म आत्मकथा, सेकंड ऑप्शन है आपका स्वाभाविक आत्मचरित, थर्ड ऑप्शन है आपका अस्वाभाविक आत्मचरित और फोर्थ ऑप्शन है आपका संकलित जीवन इतिहास। यानी कि आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से कौन जीवन इतिहास का एक प्रकार नहीं है, तो जो नहीं होगा वो आपका अस्वाभाविक आत्मचरित होगा, ठीक है। यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि अनुसंधान में सूचना तथ्य एकत्रित करने के स्रोत का चयन निम्न में से किसके अनुसार किया जाता है। यानी कि जो अनुसंधान होता है ये सूचना तथ्य एकत्रित करने के स्रोत का चयन निम्न में से किसके अनुसार किया जाता है। पहला ऑप्शन है आपका सूचना की प्राप्ति, सेकेंड ऑप्शन है आपका सूचना की प्रकृति, थर्ड ऑप्शन है आपका सूचना के आधार और फोर्थ ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा कि सूचना सॉरी अनुसंधान में सूचना तथ्य एकत्रित करने के स्रोत का चयन जो है वो किसके अनुसार किया जाता है, तो वो आपके सूचना के प्रकृति के अनुसार किया जाता है, ठीक है। यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड जो होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सूचना का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं है। ध्यान दीजिएगा, नॉट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कौन सा सूचना का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका निरीक्षण, सेकंड ऑप्शन है आपका अनुसूची, थर्ड ऑप्शन है आपका साक्षात्कार और फोर्थ ऑप्शन है आपका प्रश्नावली, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन हो जाएगा कि कौन सूचना का प्रत्यक्ष स्रोत नहीं है सूचना का, ठीक है, तो वो आपका प्रश्नावली होगा, ठीक है। यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ होगा वही करेक्ट हो जाएगा। यानी कि जो हमसे नॉट वाले क्वेश्चन पूछे जो नहीं होगा वही सही होगा क्योंकि हमसे पूछा ही नहीं था, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि प्रत्यक्ष अध्ययन, वास्तविक व्यवहार का अध्ययन और गहन अध्ययन निम्न में से किसके गुण है। यानी कि जो प्रत्यक्ष अध्ययन होता है, वास्तविक व्यवहार का अध्ययन और जो गहन अध्ययन होता है, ये निम्न में से किसके गुण हैं। पहला ऑप्शन है आपका साक्षात्कार, सेकंड ऑप्शन है आपका सहभागी अवलोकन, थर्ड ऑप्शन है आपका ऐतिहासिक विधि और फोर्थ ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका सहभागी अवलोकन हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। ओके, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि यदि एक व्यक्ति के आंतरिक विचारों, भावनाओं एवं दृष्टिकोणों का पता लगाना हो तो सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम है। यानी कि यदि किसी व्यक्ति के आंतरिक विचारों, भावनाओं एवं दृष्टिकोणों का पता लगाना हो तो सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम कौन सा है। पहला ऑप्शन है पत्र पत्रिकाओं का रिपोर्ट, सेकेंड ऑप्शन है आपका प्रश्नावली, थर्ड ऑप्शन है आपका प्रत्यक्ष अवलोकन या फिर निरीक्षण और फोर्थ ऑप्शन है आपका डायरिया। तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि यदि किसी व्यक्ति के आंतरिक विचारों, भावनाओं एवं दृष्टिकोणों का पता लगाना तो जो सबसे सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम होता है वो उसकी डायरी होती है, क्योंकि उसके डायरी में वो अपने बारे में हर एक चीज़ हर एक प्रकार के लिखे रहते हैं, जो भी उसके आंतरिक विचार होते हैं, भावनाएं होते हैं, जो भी उसका दृष्टिकोण होता है, ठीक है। तो सर्वाधिक उपयुक्त जो माध्यम होगा वो वो उसका डायरी हो जाएगा, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि इंडिया ईयर बुक, ठीक है, देखिए दिया है इंडिया ईयर बुक में दिए हुए तथ्यों को कहा जाता है। पहला ऑप्शन है प्राथमिक बुक, सेकंड है आपका सॉरी प्राथमिक स्रोत, सेकंड है तृतीयक स्रोत और थर्ड है आपका द्वितीयक स्रोत और फोर्थ है उपर्युक्त स्रोत। तो देखिए जो इंडिया ईयर बुक में दिए हुए तथ्य हैं उसको तृतीयक स्रोत कहा जाता है। कौन सा? तृतीयक, ठीक है, यानी कि थर्ड यानी कि जो स्रोत होते हैं, ठीक है, थर्ड लेवल वाले वो कहे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि सूचना प्राप्ति के लिए अप्रत्यक्ष स्रोतों में निम्न में से कौन सर्वाधिक प्रचलित है? यानी कि जो सूचना प्राप्ति के लिए अप्रत्यक्ष स्रोत होते हैं, उसमें से कौन सर्वाधिक प्रचलित है? पहला ऑप्शन है आपका दूरभाष साक्षात्कार, सेकंड है प्रश्नावलियाँ, थर्ड ऑप्शन है आपका मत पत्र और फोर्थ है रेडियो अपील, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए जो आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि सूचना प्राप्ति के लिए अप्रत्यक्ष स्रोतों में निम्न में से कौन सर्वाधिक प्रचलित है, तो यहाँ पर आपका प्रश्नावलियाँ हो जाएँगे जो सबसे प्रचलित है, ठीक है? यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका सेकेंड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सामान्य आंकड़े और विशेष तथ्य या निजी विचारों का संकलन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? यदि कि यानी कि जो सामान्य आंकड़े होते हैं, जो जनरल आंकड़े होते हैं सामान्य, और जो विशेष तथ्य होते हैं, ठीक है, या फिर निजी विचारों का संकलन करने के लिए किसका प्रयोग किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है आपका साक्षात्कार, सेकंड ऑप्शन है आपका अवलोकन, थर्ड ऑप्शन है आपका मत पत्र और फोर्थ ऑप्शन है आपका डायरिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि साक्षात्कार, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा साक्षात्कार वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन आपका कि निम्न में से कौन सार्वजनिक प्रलेख का प्रकाशित स्रोत है, यानी कि कौन सा सार्वजनिक प्रलेख का प्रकाशित स्रोत है। पहला ऑप्शन है आपका दुर्लभ हस्तलेख, सेकंड ऑप्शन है आपका सरकारी रिकॉर्ड, थर्ड ऑप्शन है आपका शोध प्रतिवेदन और फोर्थ है आपका उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा कि कौन सा सार्वजनिक प्रलेख का प्रकाशित स्रोत है, तो आपका दुर्लभ हस्तलेख, सरकारी रिकॉर्ड और स्रोत प्रतिवेदन, ये तीनों ही आपके सार्वजनिक प्रलेख का प्रकाशित स्रोत है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसने कहा है कि प्राथमिक स्रोत हमें प्रथम स्तर पर संकलित की गई सामग्री प्रदान करते हैं, अर्थात जिन्होंने उसे एकत्र किया है उनके द्वारा प्रस्तुत की गई मौलिक सामग्री। ये किसने कहा है कि जो प्राथमिक स्रोत है, ठीक है, ये हमें प्रथम स्तर पर संकलित की गई सामग्री प्रदान करते हैं, अर्थात यानी कि जिन्होंने उसे एकत्र किया है उनके द्वारा प्रस्तुत की गई मौलिक सामग्री। पहला ऑप्शन है पी एच मान, सेकंड ऑप्शन है आपका P V Young, third option है आपका लुंडबर्ग और फोर्थ ऑप्शन है आपका सिन पाओ यांग, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि पी एच मान, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन हो जाएगा पी एच मान, यानी कि जो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन प्राथमिक तथ्यों का विशिष्ट गुण है, यानी कि प्राथमिक तथ्यों का विशिष्ट गुण कौन है। पहला ऑप्शन है धन व समय की बचत, सेकंड ऑप्शन है आपका व्यवहारिकता एवं वास्तविकता, थर्ड ऑप्शन है आपका गोपनीय तथ्यों का संकलन और फोर्थ है विगत घटनाओं का अध्ययन। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो आपका हो जाएगा व्यवहारिक तथा वास्तविकता जो होता है वो प्राथमिक तथ्यों का विशिष्ट गुण माना जाता है, ठीक है, व्यवहारिकता एवं वास्तविकता। ओके, तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर आपका जो सेकंड है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि प्राथमिक तथ्यों को कितने स्रोतों से प्राप्त किया जाता है, यानी कि जो प्राथमिक तथ्य होते हैं, ठीक है, उनको कितने स्रोतों से प्राप्त किया जाता है, एक दो तीन चार। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर आपका जो फोर्थ होगा वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो प्राथमिक स्रोत हैं, ठीक है, सॉरी जो प्राथमिक तथ्य है इनको कितने स्रोतों से प्राप्त किया जाता है, तो चार स्रोतों से प्राप्त किया जाता है। तो राइट ऑप्शन आपका फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका facts and how to find them, ठीक है, यानी कि facts and how to find them नामक पुस्तक किसने लिखी है। पहला ऑप्शन है आपका सिन पाओ यांग, सेकंड ऑप्शन है आपका Shrimati PV Young, third option है आपका डब्ल्यू ए बागले और फोर्थ ऑप्शन है आपका डी एन एल हॉश, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, डब्ल्यू ए बांगेल, ठीक है, डब्ल्यू ए बांगेल, यानी कि जो थर्ड ऑप्शन दिया गया है वही आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो facts and how to find them नामक पुस्तक है वो आपके डब्ल्यू ए बागेल की पुस्तक है। ओके, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है वही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, और ये आज के क्वेश्चन पेपर के, यानी कि जो भी हमने आप लोगों को मैराथन क्लास में कराए हैं part1 में, ठीक है, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका कि तथ्यों को ऐसे भौतिक या शारीरिक, मानसिक या भावात्मक घटनाओं के रूप में देखा जाना चाहिए जिनकी निश्चयपूर्वक पुष्टि की जा सकती है, ठीक है, तथा जिन्हें भाष्य की दुनिया में सच कहकर स्वीकार किया जाता है। यह कथन किसका है? पहला ऑप्शन है आपका दुर्खीम का, सेकंड ऑप्शन है आपका फेयर चाइल्ड का, थर्ड ऑप्शन है आपका श्रीमती यंग का और फोर्थ ऑप्शन है आपका गुडे एवं हार्ट का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका श्रीमती यंग का है, ठीक है, यानी कि जो स्टेटमेंट दिया गया है वो आपके श्रीमती यंग के द्वारा दिया गया है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो I hope देखिए आज के ये जो सारे क्वेश्चन है आप लोगों ने इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन कहाँ से पूछ देगा ये बिल्कुल भी पता नहीं है। तो जो लोग अभी भी शेयर नहीं किए हैं इस वीडियो को, यानी कि इस क्लास को, ठीक है, वो सभी लोग एक लोग यानी कि अपने पाँच पाँच फ्रेंडों को शेयर कर दीजिए। नज़दीक है बहुत ही एग्जाम आपके, ठीक है, यानी कि एग्जाम जो है वो काफ़ी नज़दीक है, परसों ही आप लोग एग्जाम है, तो ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और ज़्यादा लोगों को हेल्प मिलेगा। और ठीक है, और जो अगली क्लासेस की ये हम आप लोगों को नौ बजे तक अपडेट कर देंगे यूट्यूब पर, ठीक है, हंड्रेड परसेंट श्योर नौ बजे तक, ओके, क्योंकि हमारी पीडीएफ रेडी है। इसके बाद जस्ट मैं उसकी वीडियो बनाने जा रही हूँ, इसके बाद हम आप लोगों को वो जो वीडियो होगा अगली, ठीक है, उसको प्रोवाइड कर देंगे, यानी कि नौ बजे तक आप लोगों को जो क्लास है, हो सकता है बहुत ज़्यादा ज़्यादा लेट होगा तो साढ़े नौ बजे तक, ठीक है, यानी कि नौ से साढ़े नौ के बीच में आप लोगों को ये जो अगली क्लास होगी इसकी ये मिल जाएगी आप लोगों को। तो आप लोग अपनी जो तैयारी है उसको जारी रखिए, ठीक है, बिल्कुल भी आराम मत करिए क्योंकि थर्ड पेपर थोड़ा सा हार्ड है, ठीक है, और सत्ताईस को ही एग्जाम है आप लोगों का, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और एक चीज़ और, जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे लोग कर दीजिए। चैनल है आपका Learn with Alpana, और अपने सभी दोस्तों को आप सभी लोग अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा और टेलीग्राम के जरिए शेयर करिए ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके। और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आप सभी लोगों के पास मिल सके, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।